हाँ जी, गुड मॉर्निंग। कल रात में क्लास यहीं तक किया था, मैंने कहा था मॉर्निंग में 11-12 बजे तक ये वीडियो अपलोड हो जाएगा। तो स्टार्ट करें, देखते हैं। और सर ये लास्ट पार्ट है ना? हाँ जी, ये लास्ट पार्ट। तो हमने कहाँ छोड़ा था सर? हमने छोड़ा था कैंसलेशन एंड एक्सटेंशन। सवाल था क्या फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल किया जा सकता है? यस, पर कैंसिलेशन के लिए हमको कौन से रेट्स लेने होते हैं? अपोजिट, मतलब वो समझाऊँगा। हमें पढ़ना है cancellation of forward contract, simple. Extension, extension क्या होता था सर? एक्सटेंशन में होता क्या था कि जो हमको डॉलर अभी नहीं चाहिए वो जिस ड्यू डेट को चाहिए था उस दिन ना होके उसके बाद चाहिए, वो होता था एक्सटेंशन। प्लीज इस कॉन्ट्रैक्ट को एक्सटेंड कर दीजिए। कैंसिलेशन क्या होता था सर? कैंसिलेशन होता था हमको डॉ-, डॉलर चाहिए ही नहीं, कॉन्ट्रैक्ट तो कर लिया जो उसमें आके, पर डॉलर अब नहीं चाहिए, तो प्लीज हमारा कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर। अर्ली डिलीवरी क्या होता था सर? हमको चाहिए था डॉलर थर्टी फर्स्ट मार्च को, हमने कॉन्ट्रैक्ट बुक किया थर्टी फर्स्ट मार्च के लिए, पर यार एक महीने पहले ही हमें ज़रूरत पड़ गई, तो प्लीज़ क्या जो डॉलर्स की डिलीवरी है वो पहले कर सकते हो। और automatic cancellation, this is most important, ये दोनों बहुत काम की चीज़। यहाँ फडाई का रूल्स नहीं लगता, यहाँ स्वैप लॉस वगैरह आता है, और यहीं से क्वेश्चन आया था पिछले अटेम्प्ट। तो सर इस अटेम्प्ट में लीस्ट इंपॉर्टेंट बोल सकते हैं कि कैंसिलेशन को आपको जो बोलना है बोलो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है सर। सर ऑटोमेटिक कैंसिलेशन का कुछ बता रहे थे। ऑटोमेटिक कैंसिलेशन का मैं ये बता रहा था यार, अब यार ड्यू डेट को कस्टमर नहीं आया, या तो कैंसिल करवाने आ जाता भाई साहब, नहीं आया, नहीं आया तो कितने दिन इंतजार करेंगे? न्यू रूल्स के हिसाब से तीन दिन वेट करोगे, अगर तीन दिन में भी नहीं आया ना तो तीसरे दिन, ड्यू डेट से तीसरे दिन हंड्रेड परसेंट आप मानो मत मानो आपका फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट ऑटोमेटिक कैंसिल हो जाएगा। और सर पहले कितना दिन था? पहले दिन था पंद्रह दिन, दो साल पहले की मैं बात कर रहा हूं। आईसीएआई को क्या पता क्या हो गया, उन्होंने रूल्स चेंज भी कर दिया। रूल्स जो आपका स्टडी मैट है जो पहले का भी था उसमें रूल्स चेंज कर दिया गया और उसमें तीन दिन ही लिखा गया, लेकिन पता नहीं इंस्टीट्यूट को क्या हो गया, उन्होंने पुराने वाला जो पहले कितना दिन था टाइम पीरियड, पंद्रह दिन, तो पुराना वाला क्वेश्चन उठाकर डाल दिया, ओल्ड वाला। कुछ नहीं कर सकते सर, सब याद रखना पड़ेगा कि पुराना नया सब कुछ गलती है यहाँ इंस्टीट्यूट। पर चलो आगे बढ़े।
तो कैंसिलेशन ऑफ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता था? कुछ नहीं सर, हमको मैच्योरिटी में कैंसिल करना अपोजिट रेट लेते थे। और किसके एंगल से सोचना है? बैंक। दो चीजें याद रखोगे तो दिक्कत खत्म हो जाएगी। अपोजिट रेट लेना है मतलब बैंक ने अगर पहले, बैंक एंगल से सोचोगे, सेल करने का कॉन्ट्रैक्ट किया तो बैंक का पहले कस्टमर को बेचने का कॉन्ट्रैक्ट था तो सेलिंग रेट, तो बैंक कहेगा कि ठीक है भाई हम आपको बेचे, सुनना ध्यान से, अपोजिट रेट क्यों ले रहा है? काटने के लिए अपोजिट रेट ही लिया जाता है और ये हमने डेरिवेटिव में पढ़ चुका है। तो अपोजिट रेट आपको पता है, मैं कस्टमर को सामने बैठा ला, मैंने कहा भैया बेचने का कॉन्ट्रैक्ट था, हम, हम आपको बेचने वाले थे, कस्टमर का कहना है सर हमको लग ही नहीं रहा है डॉलर। मैंने कहा कोई बात नहीं, झूठ मूठ में करे, मैंने आपको बेचा डॉलर उसी रेट पे जिस रेट पे बात हुई थी। बोले ठीक, अब मैंने आपसे वापस खरीद लिया। मतलब अपोजिट रेट कौन सा रेट, रेट आएगा sir? Buying rate, opposite rate buying rate. Bank के एंगल से सोचना प्लीज, और मैं हमेशा बैंक के एंगल से समझा, जो भी डिफरेंस हो, जो भी डिफरेंस होगा बैंक आपसे वसूल करेगा, या फिर आपको फायदा हो रहा होगा तो बैंक आपको दे देगा, दोनों कंडीशन हो सकता है। It means, अ, आप इस कैंसिलेशन पे, अ, या तो कस्टमर को फायदा हो सकता है तो बैंक को फायदा हो सकता है, जो जिसको फायदा हो जाएगा वो पैसा ले जाएगा, सिंपल रूल्स। बट याद रखना कि दोनों रेट एक ही डेट के होने चाहिए, शर्त ये है दोनों ही रेट एक के, मतलब सेलिंग रेट और बाइंग रेट एक ही डेट के होने। ये बात समझ। यस सर, ये क्या लिखा है? कैंसिलेशन ऑन मैच्योरिटी को स्पॉट रेट ले लेना, मतलब ये है भाई अगर एक महीने पहले कैंसिल हो रहा, अगर मैच्योरिटी डेट को कैंसिल हो रहा है थर्टी फर्स्ट मार्च को, तो ये सेलिंग रेट भी थर्टी फर्स्ट मार्च का था और बाइंग रेट भी स्पॉट रेट ले लेंगे। लेकिन अगर एक महीने पहले कैंसिल हो रहा है तो वो जो सेलिंग रेट था, सेलिंग रेट, सेलिंग रेट वो तो थर्टी फर्स्ट मार्च का था, लेकिन जो बाइंग रेट है वो थर्टी फर्स्ट मार्च का कैसे होगा, कैसे पता लगेगा एक महीने पहले? तो सर फॉरवर्ड रेट लेना पड़ेगा। यस ठीक है, और ये डेरिवेटिव में भी आया था एक क्वेश्चन, दोनों ही रेट एक ही डेट के होने चाहिए। पता समझते हैं, एक आध दो क्वेश्चन से समझने की कोशिश। राम ने एंटर किया forward contract to buy. Sir Ram खरीदने वाला मतलब बैंक क्या करने वाला, बेचने वाला है, तो सेलिंग रेट है पहला, और कितने में बुक हो चुका है 75। बैंक का ओरिजिनल रेट है 75। और सुनो, ये इंटर बैंक नहीं होता है, इसमें मार्जिन वार्जिन सब एडजस्टमेंट होता है।
और एक अप्रैल को मतलब सर ड्यू डेट को ही कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हुआ, मतलब सर स्पॉट रेट लेंगे। तो पहला है सेलिंग रेट, तो दूसरा कौन सा अपोजिट रेट कौन सा लेना पड़ेगा, बाइंग रेट। हाँ बोलो। और क्योंकि ये इंटर बैंक होगा तो मार्जिन क्या होगा, बिड में से माइनस आस्क में प्लस। तो एक सेलिंग रेट बैंक बेचेगा 75 के हिसाब से, बैंक फिर वापस खरीदेगा 71.9, सर बैंक को प्रॉफिट हो जाएगा 3.07, एक लाख डॉलर है तो तीन लाख सात हजार रुपए का कस्टमर को लॉस होगा और कस्टमर से जो पैसा वसूल किया जाएगा उसे बोला जाता है कैंसिलेशन चार्जेस। और एक क्वेश्चन करते शायद समझ में सुनना, ये ज्यादा है ये कम है और सच्चाई हमको मालूम है, जो कम होता है वो बिड रेट होता है। तो सर राम ने एंटर किया सेल, मतलब क-, बैंक क्या कर रहा है बाई, एक बाइंग रेट है तो दूसरा सेलिंग रेट आना चाहिए। सेलिंग रेट ये नहीं आएगा, ये आएगा, मार्जिन प्लस हो जाता है, जो भी डिफरेंस है वो गेन होगा, तो हम कस्टमर को पैसे दे देंगे। कस्टमर को क्या हो रहा सर, बैंक खरीदेगा 75.50 के हिसाब से और बैंक बेचेगा 72.56 के हिसाब से। बे खरीद रहा है ज्यादा में बेच रहा है, सर बैंक को ल-, लॉस हो रहा है, मतलब कस्टमर को गेन हो रहा है, तो भैया डिफरेंस हम कस्टमर को, सिंपल है ये बिल्कुल। सर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है, ये वाला क्वेश्चन अच्छा है, क्वेश्चन एग्जांपल नंबर 79 देखिए सर, बैंक का सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट 72.50, तो सर ये सेलिंग रेट हो गया। कब की डेट, डेट है 31 मार्च 2022। Exchange rate on cancellation date, cancellation date है मतलब सर यहाँ है, यहाँ मतलब कितने महीने पहले, 2 महीने पहले। तो ये रेट कब का है, 31 मार्च का, तो यहाँ मुझे एक महीने 2 मंथ फॉरवर्ड रेट देखना पड़ेगा। ये कौन सा रेट है सर, ये सेलिंग, तो अपोजिट रेट कौन सा जाएगा, बाइंग, और 2 मंथ बाद 35 और 40 है तो सर ये प्लस हो जाएगा और बिड में से मार्जिन क्या हो जाएगा, माइनस। एक तो रेट पक्का है 72.50, तो काटने के लिए अपोजिट रेट सत्तर रुपये पच्चीस पैसे में हमने स्वैप, अ, पॉइंट्स प्लस किया और मार्जिन माइनस किया, तो ये 72.50 हमारा सेलिंग रेट है और ये है बाइंग रेट, मतलब सर बैंक को लॉस हो रहा है कस्टमर को, तो जो पैसा वसूल किया जाएगा उसको कैंसिलेशन चार्जेस बोल। सर और भी है, अब तो कर लोगे, अब तो आदत हो गई है। एक्सटेंशन है क्या? हाँ सर इसमें तो एक्सटेंड किया जा रहा है, तो चलो ना सर इसका भी एक एग्जांपल कर लेते हैं। एक्सटेंशन कुछ नहीं है यार, कैंसिल तो करना पड़ेगा, एक बार देख लो।
सेलिंग कॉन्ट्रैक्ट है बैंक का, बैंक ने बेचने की बात किया 75.50 मैच्योरिटी और उसको एक्सटेंड किया जा रहा है वन मंथ। आप कितना भी एक्सटेंशन कर लो, कॉन्ट्रैक्ट को तो कैंसिल करना ही पड़ेगा, और क्योंकि मैच्योरिटी को ही कैंसिल है तो 70 ये एक सेलिंग रेट है तो ये बाइंग रेट है, इसलिए इंटर बैंक रेट होता है तो इसमें से मार्जिन माइनस हो जाए। अब बताओ, और जो पैसा वसूल करना है उसको आप एक्सटेंशन चार्जेस बोल सकते हैं। अब हम कस्टमर से बोल रहे हैं कि बोलो अब क्या, पहले तो आप कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करो, कर लिया, बोले अब बताओ क्या, बोले एक महीने के लिए हमको, हमें एक महीने बाद चाहिए डॉलर, बोले ठीक है एक महीने का फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लीजिए, एक महीने बाद चाहिए ना, तो इंटर 72.95 और 25 क्या हो जाएगा माइनस, और मार्जिन क्या हो जाएगा प्लस, तो 72.7। बैंक वापस कॉन्ट्रैक्ट करेगा बेचने का, अभी का कॉन्ट्रैक्ट जो हुआ था वो कैंसिल हो जाएगा। एक्सटेंशन का मतलब कुछ नहीं होता है, ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो जाता है और न्यू कॉन्ट्रैक्ट में एंटर करना पड़ेगा, ठीक है। ओके, अब ये नहीं करवा रहा हूँ, बहुत टाइम पास हो गया, एक्सटेंशन करवा चुका हूँ। अच्छा, राउंडेड ऑफ होता है सर, राउंडेड ऑफ कैसे होता है? राउंडेड ऑफ ऐसे होता है जैसे seventy, twenty five, fifty, seventy five, hundred, इसमें राउंडेड ऑफ होता है। अगर फोर टू फोर सेवन है तो ये किसके ज़्यादा पास दिखाई दे रहा है, लास्ट के दो डिजिट को राउंड ऑफ करना होता है, कैंसिलेशन में आएगा ही, ठीक है। और सर पता कैसे लगेगा कि राउंड ऑफ करना है कि नहीं करना, ये मैं आपको बता चुका हूँ। फोर्टी सेवन है तो फोर टू फाइव जीरो, हाँ सर ये करवाए थे आप। क्वेश्चन नंबर 84 और टी वाई के थर्टी टू, मतलब क्या ये आई सी ए आई का क्वेश्चन है? हाँ जी, हमारे मॉड्यूल का, ठीक है। सर पहली बात तो इम्पोर्टर है, सबसे पहला काम क्या है, सबसे पहला काम है रेट पहचानना कि बैंक ने किस चीज़ का कॉन्ट्रैक्ट, सर बेचने, बैंक ने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर रहा, तो ये सेलिंग रेट है और सेलिंग रेट डॉलर ट्वेंटी थाउजेंड है, कोई दिक्कत नहीं। इस रेट पे बेचने का कॉन्ट्रैक्ट किया, ये है काम, कॉन्ट्रैक्टेड रेट 42.3। अब करना क्या चाहते हैं, बोले 30 अक्टूबर को आप आए, 30 अक्टूबर का डेट था, ठीक है, उसी डेट में मतलब सर मैच्योरिटी को आप एक्सटेंड करना चाहते। सबसे पहले एक रेट आ गए हमारा सेलिंग, उसको काटने के लिए बाइंग, पर ये इंटर बैंक रेट है तो इसमें से हमको क्या करना पड़ेगा सर, मार्जिन माइनस करना। सुनना, बिड के लिए ये वाला मार्जिन है, आस्क के लिए वा-, ये वाला मार्जिन, हमें तो बिड में से मार्जिन माइनस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर, Selling rate, buying rate, buying rate में से मार्जिन। बैंक बेचेगा इतने में, खरीदेगा इतने में, मतलब सर बैंक को क्या हो रहा है, कस्टमर को लॉस हो रहा है, इतना साइज है, कस्टमर से कितना पैसा वसूल किया जाएगा, सत्रह हजार। अब हम कह रहे कस्टमर क्या चाहते हो, बोले प्लीज हमको जो अभी था ना वो एक महीने बाद चाहिए डॉलर। बोले एक महीने बाद ले लेना। बोले नया कॉन्ट्रैक्ट बुक करो forty one point five two और प्रीमियम मतलब सर ये स्वैप है, yes point nine three plus हो जाएगा और उसमें मार्जिन भी प्लस हो जाएगा। That's it. पहले forty one point five three ये प्लस हुआ मार्जिन, तो न्यू, न्यू फॉरवर्ड रेट निकल, ठीक है। एटी फाइव छोड़ो जी, मत करो, इतना करोगे क्वेश्चन। एटी सिक्स सर, एटी सेवन, क्योंकि इलस्ट्रेशन नंबर फाइव दिख रहा है मुझे तो मैं एटी सेवन करवा रहा हूँ। अब देखो सर पता कैसे लग रहा है कि पच्चीस, twenty five, twenty five, twenty five में राउंडेड ऑफ हो रहा है। लास्ट का डिजिट देखो सर, ये फिफ्टी है, ये डबल जीरो है, ये सेवेंटी फाइव है, ये डबल जीरो है, ये डबल जीरो है, ये डबल जीरो। तो कहीं भी पॉइंट के बाद दो डेसिमल प्लेसेस तक नहीं दी और एक्चुअल में राउंडेड ऑफ होता है तो पच्चीस, पचास, पचहत्तर, सौ में राउंडेड ऑफ होता है, बस आपको इतनी बात और ये पता लग जाता है। एक तो चार डिजिट में दे रखा है और यहाँ कहीं भी थ्री फाइव या सेवन, थ्री फाइव या फोर्टी टू ऐसा नहीं दिया है, मतलब राउंडेड ऑफ किया होगा तो हम भी कर, क्योंकि ये इलस्ट्रेशन नंबर है तो सर करवाई दो ना यार। आईसीए पंद्रह जनवरी को बैंकर ने बुक किया dollar two lakh fifty thousand for import से समझ में आ गया, इंपोर्ट से समझ में आ गया कि ये एक सेलिंग रेट है seventy five point three four five zero, उसको काटने के लिए बाइंग रेट और कैंसिलेशन हो रहा है ड्यू डेट को, तो sixty five point two nine, but क्योंकि ये हमारा इंटर बैंक रेट है तो मार्जिन क्या हो जाएगा, माइनस। अब माइनस करने के आ रहा sixty five point two two four seven. मैं राउंडेड ऑफ कर रहा हूं, कर भी सकता हूं, नहीं भी कर सकता हूं, बोला कुछ नहीं पर करना है इसलिए, क्योंकि सब राउंडेड। फोर्टी सेवन को राउंड ऑफ करके मैंने फिफ्टी लिखा। तो सर बैंक ने इतने में बेचे, इतने में खरीदा, तो लॉस हो गया कस्टमर को और दो लाख पचास से तीस हजार रुपये वसूल किया जाएगा। और साथ में इन्होंने बोला फ्लैट चार्ज हंड्रेड भी वसूल किया जाएगा, तो फ्लैट चार्ज हंड्रेड मिलाकर आ गया तीस हजार एक सौ।
Sir question number eight eight, वैसे तो इलस्ट्रेशन नंबर सिक्स है पर इसमें कुछ करने वाली बात है, मेरे ख्याल से ये हो जाएगा, ज़्यादा दिमाग खराब नहीं। सर एटी नाइन ही नहीं कर रहा। सर फोर्टी फोर करोगे क्या? क्या करना है? तो बिल्कुल ही सिंपल, कस्टमर है सर ये होमवर्क दिए हैं, फिर इसमें वो भी होमवर्क सुनो, होमवर्क मालूम है क्या दिया था मैं, कॉपी में भी मत करो बुक में कर लो, बस ये कहा था। हालांकि टी वाई के फोर्टी फोर है, पर अगर इतना भी सिंपल आप, अ, याद नहीं है तो फिर नाइन्टी वन करोगे कि चलो नाइन्टी वन एक बार मैं देख लेता हूँ, नाइन्टी वन करवा देता हूँ, एक आध क्वेश्चन तो करवाऊंगा। क्या ये इलस्ट्रेशन है? यस, इलस्ट्रेशन नंबर एट है। इलस्ट्रेशन because suppose you as a bank entered sir forward purchase banker ने एंटर किया तो ये सर ये बाइंग रेट है पाँच मार्च, ये सर बैंक है और बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया कितने, fifty nine point six zero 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 on the same day. अब एक बात समझो कि प्रॉब्लम क्या थी, मैं आपको बता रहा हूँ यार, हमारे पास मैम बैंक, मेरे पास डॉलर आएगा और मैंने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, मैं बैंक हूँ, डॉलर आएगा और कितना डॉलर आने वाला, पचास हजार डॉलर आने वाला, और बात भी हो चुकी है कि हम fifty nine point six triple zero के हिसाब से खरीद लेंगे। प्रॉब्लम क्या होती है? प्रॉब्लम ये होती है कि मान लो रेट बहुत कम हो गया तो हम तो बर्बाद हो जाएंगे। आप अपना पोजीशन ओपन नहीं रख सकते। आपका यहाँ कौन सा पोजीशन सर आएगा, खरीदने का पोजीशन, लॉन्ग पोजीशन है, आपको लग रहा है रेट बढ़ेगा, रेट कम हो गया तो, तो हम कभी भी रिस्क नहीं लेता बैंक। जो आएगा खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट है तो हम दूसरी बैंक को बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं, हम कवर कर लेते हैं खुद को, और हमने कवर किया साठ point six zero two five, ठीक है सर, इसलिए कवर किया। पांच मई को क्या हुआ, पांच मई की बात हो रही है, मतलब ड्यू डेट कौन सी थी सर? ड्यू डेट थी तीन महीने बाद, तो ऐसा कोई डेट बताया है, पांच मार्च है तो अप्रैल मई जून, तो एक महीने पहले ही कस्टमर आया और वो बोल रहा कि प्लीज एक्सटेंड कर दीजिए एक महीने पहले। अर्ली डिलीवरी नहीं है, उसमें रूल्स अलग है, और ये जो कैंसिलेशन भी होगा या एक्सटेंशन भी हो रहा पर बिफोर ड्यू डेट हो, तो कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर नॉर्मल रूल्स जैसे चल रहे थे चलेंगे। बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया है तो बैंक वापस बेचेगा, ये खरीद बाइंग रेट है तो सेलिंग रेट है, और सेलिंग रेट क्या लेंगे आप, जून वाला, जून वाला बेचने का रेट fifty nine point three zero two five कहाँ से आया सर? वो ऐसे आया है fifty nine point two four two four two four two five.
59.2425, याद रखना प्लस मत कर देना, ये स्वैप नहीं है, 59.2425। और बेचोगे तो मार्जिन क्या हो जाएगा, प्लस, तो ये आ गया 59.3017, पर राउंडेड ऑफ करना है तो राउंडेड ऑफ मैंने कर दिया यहाँ 25 कर दिया और इसको यहाँ लिख दिया और इन दोनों के बीच का डिफरेंस, बस और कुछ नहीं करना, ठीक है। और न्यू फॉरवर्ड रेट कैसे आएगा, बोले हमको जुलाई के लिए, तो जुलाई में वापस बैंक खरीदने वाला था, बोले अब जुलाई में खरीद लेंगे, ये रेट है 59 पॉइंट, उसमें मार्जिन क्या हो जाएगा माइनस, तो आ गया 59.5704, राउंड ऑफ करोगे तो 4 उड़ा दीजिए, 59.5700। तो क्वेश्चन नंबर 92, 92 में बस आईसीएआई ने खेल खेला है। सिंपल है, मैं आपको सीधी सीधी बात, एक्सपोर्ट किया है, एक्सपोर्ट किया है तो फॉरवर्ड सेल कॉन्ट्रैक्ट, एक्सपोर्ट है तो बैंक ने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया होगा, तो पहला बाइंग रेट है और ये बाइंग रेट है 62.5200 और मैच्योरिटी में कैंसिल हो रहा है तो इसको काटने के लिए दूसरा रेट लेना पड़ेगा, तो सेलिंग रेट लेंगे। तो यार वैसे तो ऐसा दिल कर रहा है सर 62.6800 लेना चाहिए। इंस्टीट्यूट का क्वेश्चन है आईसीएआई का, आपके मॉड्यूल का। भाई साहब इन लोगों ने रेट उल्टा लिख दिया, बड़ा वाला पहले लिख दिया, छोटा वाला बाद में लिख दिया, तो इसको घुमाना पड़ेगा। 62.7200, यहाँ धोखा है, बहुत बड़ा धोखा है। बहुत सारे बच्चों के डाउट आए सर आप गलत ले रहे हो, अगर पहला बाइंग है तो दूसरा बाइंग कैसे ले सकते हो, मैंने लिया हूँ 62.72, भाई ये बाइंग रेट नहीं है, सेलिंग रेट है, ये आस्क रेट है, इसको ठीक से लिख लो, ये आस्क रेट। यहाँ गलती हुई थी बहुत सारे बच्चों, बाकी बन जाएगा इस क्वेश्चन। ये भगवान सर मतलब आपके पास अब बोर्ड नोट्स नहीं है? नहीं ना भाई, तो बहुत मेहनत। क्वेश्चन नंबर 93 हमारी बुक का, और क्या आईसीएआई का क्वेश्चन है? यस, और ये है टी वाई के 45। पढ़े sir, bank enter into forward purchase, purchase शब्द लिखा है, परचेस मतलब बैंक ने, बैंक ने बाई करने का कॉन्ट्रैक्ट किया 32.4 इस रेट और 25 अप्रैल एंड कवर किया है तो ठीक है जी, कवर 25 मार्च को ठीक एक महीने पहले एक्सपोर्टर ने कहा कि कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर, ठीक है भैया कैंसिल कर देंगे, पर कैंसिलेशन का भी दिक्कत है। 1 मंथ सर ये है 25 मार्च, तो हमें 1 मंथ वाला लेना पड़ेगा। और ये सर ये स्पॉट अप्रैल क्या होता है वो मैं समझा दूँगा, स्पॉट अप्रैल क्या होता है और, और भी समझाऊँगा। पहली बात रुपीस दे रखा है, मतलब सर ये है रुपीस पर, और बैंक क्या करने वाला था, बाई करने, उसका अपोजिट रेट अब बैंक क्या करेगा, सेल करेगा। मतलब सर कस्टमर को वापस बाय करना पड़ेगा। बात समझने की कोशिश, कस्टमर पहले बेचने वाला था, एक्सपोर्ट था ना, बेचने वाला था, तो अब चलो झूठ मूठ में काम करते हैं। झूठ मूठ में कैसे बोला था, कस्टमर बेचेगा क्या एसएफ और फिर वापस खरीदेगा, तो वापस खरीदने का रेट चाहिए, बेचने का रेट है। कस्टमर के एंगल से बोलो तो बेचेगा, एक्सपोर्टर है ना भाई, उसने एक्सपोर्ट किया होगा, आया होगा एसएफ, तो कस्टमर बेचेगा, हालाँकि बेचेगा झूठ मूठ में बेचेगा और एसएफ वापस खरीदेगा, तो वापस खरीदने का रेट क्या होना चाहिए ये निकालना है। और ये रेट दे रखे दो रेट के हिसाब से, एसएफ को वापस खरीदने का रेट क्या होगा, कस्टमर के पास क्या है रुपीस, तो सर रुपीस से डॉलर, मतलब सर रुपीस रुपया देके पहले डॉलर खरीदेगा तो बैंक रुपया देके बैंक डॉलर बेचेगा, सर ये वाला रेट आएगा एक और एक ये वाला, मतलब आप समझ रहे हो ना, ये वाला का मतलब समझ, ये वाला अप्रैल वाला आ जाएगा, ये वन मंथ वाला, ठीक, one point five one five zero. और ये इंटर बैंक है और ये इंटर बैंक नहीं है। याद है एक क्वेश्चन मैं बताऊं, ये इंटर बैंक नहीं है और ये इंटर बैंक है, तो सर इसमें मार्जिन भी ऐड करना पड़ेगा। अब सवाल है बच्चों ने क्या किया था, बच्चों ने क्या किया था, forty nine point four two double zero कर दिया था। भाई साहब, भाई साहब, भाई यहाँ गलती होने के पूरे चांसेस है। इन्होंने क्या किया था बच्चों ने, बोले सर forty nine point four three zero two होता है बिट, forty nine point four four five five होता है आस्क, तो forty nine point four one double zero इसका बिड और फोर्टी नाइन पॉइंट फोर, भाई ऐसा नहीं होता है, यहाँ आप चेंज कर सकते हो, ये तो स्वैप है फोर्टी वन हंड्रेड फोर्टी, ये तो प्लस होना चाहिए, पता नहीं आईसीए ने क्या किया, प्लस ही किया होगा। आप क्या कर रहे थे मालूम है मुझे, मालूम है, पता नहीं आपको याद है कि नहीं, याद करो वो क्लास जब आपने इसको क्या कर दिया था, आपने ले लिया था forty nine point four two double zero, खेल खत्म हो गया। जबकि ये स्वैप है तो आपको क्या करना पड़ेगा सर, प्लस करना पड़ेगा। तो सबसे पहले forty nine point four four five five, forty nine point four four five five और इसमें स्वैप हो जाएगा प्लस और मार्जिन हो जाएगा प्लस, तो ये आ गया रुपीस पर डॉलर। और एक रेट तो वन पॉइंट वन फाइव, इसको क्रॉस रेट से किया तो thirty two point nine four seven. Customer इस रेट से एसएफ खरीदेगा, मतलब बैंक बेचेगा। पहले बैंक खरीदेगा, ये वाला रेट फिक्स था, फिर बैंक बेचेगा, ये आ गया वन लाख।
और कैंसिलेशन चार्ज आएगा fifty four point seven five, fifty four seven five zero. अगर मुझे एग्जाम लेना रहे ये क्वेश्चन मैं पक्का, क्यों? क्योंकि गलतियाँ कहीं भी नहीं है। आपसे दिक्कत क्या हो सकती है? दिक्कत ये हो सकती है कि आप मार्जिन, आप सवाल पूछ सकते हो कि सर मार्जिन इसमें एडजस्टमेंट नहीं हुआ, इसमें क्यों हुआ, गलत किया क्या इंस्टीट्यूट ने? गलत नहीं किया, सही किया। साफ साफ यहाँ इंटरबैंक रेट लिखा है, यहाँ नहीं लिखा है, सही किया इंस्टीट्यूट। सर वो एक क्वेश्चन जो आप बता रहे थे वो क्वेश्चन आईसीएआई ने करेक्ट कर लिया। एक क्वेश्चन है जिसमें मेरा मान पांच पैसा लिखा था, पांच पैसा, पांच पैसा लिखा था और मेरा मानना था कि यार क्रॉस रेट के बाद मार्जिन एडजस्टमेंट होना चाहिए, पर मैंने उस क्वेश्चन में बोला था कि हालांकि इंस्टीट्यूट ने ये गलत किया है पर हमको रट्टा मारना पड़ेगा। पर thank you institute, मैं अपडेट कर दूंगा इस लेक्चर के बाद वो कौन सा क्वेश्चन था, उसमें क्या करना है आप। चलो सर टाइम पास नहीं करें, काम करें। ये हो गया सर, और ये फिर तो हो गए five four seven five zero. ये क्वेश्चन में दो चीज़ें हैं, दो तीन जगह गलती कर सकते हो, एक तो मार्जिन में और दूसरा रेट लेने में, मतलब स्वैप पॉइंट्स में। 94 बेहतरीन क्वेश्चन है और क्या हमारे मॉड्यूल का है? यस, और कौन सा है? टी वाई के फोर्टी। सर पच्चीस मिनट निकल, पर क्वेश्चन अच्छा है, पढ़ना पड़ेगा। देखा एनपीएन कंपनी इंपोर्ट कर रहा है goods, import sir colour change कर, इंपोर्ट कर रहा है, थोड़ा छोटा कर लो, इंपोर्ट, और कितने का डॉलर? सात लाख, सात लाख का इंपोर्ट, और जो अमाउंट पेबल है ना वो तीन महीने महीने में, और साथ में आपने एक्सपोर्ट भी किया तो आने वाला है, वाह, आने वाला है कितना डॉलर? सात लाख, और आने वाला, आने वाला है कितना डॉलर? साढ़े चार लाख। तो सर नेटिंग कर सकते हैं क्या? बिल्कुल कर सकते हैं। समस्या ये है कि ये आने वाला है टू मंथ और वो जाने वाला है थ्री मंथ में। ये भी गलत है, आईसीएआई ने जो किया है वो गलती कर, और कितना, हाँ, और जो आने वाला है उसके लिए ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट बुक है, और कितने में बुक है? फोर्टी एट बुक है, ठीक है। Market rates for rupees and dollar are as under forty eight point five zero, तो बोलो ये क्या होगा सर? Forty eight point seven zero. Two month swap है भाई, आईसीएआई ने इसको फोर्टी एट, इसको लिखा है ऐसे फोर्टी एट पॉइंट टू फाइव और forty eight point three zero, totally गलत। हालांकि बाद में लिख दिया कि चाहो तो आप इसको स्वैप मान के प्लस कर सकते हो, बना भी देते क्वेश्चन। आप ऐसे कैसे ले सकते हो इसको?
ठीक है सर, अभी हमें, हम तो प्लस ही करेंगे, हम प्लस ही करेंगे। Company wants to cover the risk and it has two option. पहली बात नेटिंग हो सकता कि हो ही नहीं सकता। ये कब आने वाला है सर? ये आने वाला कि जाने वाला है सर? ये जाने वाला है थ्री मंथ में, ये आने वाला है टू मंथ में, तो नेटिंग नहीं हो सकती। To cover payable in the forward book, तो वो क्या कह रहा भाई, ऐसा है, इसका तो ऑलरेडी हमारा बुक है, ये पैसा कब आने वाला, दो महीने वाला, ये पैसा कब जाने वाला, तीन महीने में, इसके लिए तो रेट बुक है, भले इसके लिए कवर कर लीजिए। और <clears throat> customer खरीदेगा, खरीदेगा तो कितने में, 48.70 और 45 प्लस कर दोगे, ये इंटरबैंक नहीं है। या फिर पहला तो ये था, अब यार मुझे इस पॉइंट के लिए दूसरा पॉइंट पढ़ना पड़ रहा, सबसे दुख वाली बात ये है, मैं तो यही क्वेश्चन खत्म कर देता, पर इसके लिए मुझे इसकी जरूरत पड़ रही है। To lag the receivable by one month, वो क्या कह रहा भाई, एक्सपोर्टर से बोलो एक्सपोर्टर कि प्लीज दो महीने में मत दो, तीन महीने में देना। उसे फायदा क्या है? अब जब तीन महीने में देंगे तो मुझे क्यों दे रहे हो? आ, कोई मुझे किसी यूएस वाली पार्टी को देना है ना, उसी को साढ़े चार लाख डॉलर तीन महीने में दे देना, और मैं बचा हुआ दूँगा तो मुझे सिर्फ बचे हुए के लिए तो काम प्रॉब्लम है। बात समझ रहे हैं ना? मैं लैग करवा रहा हूँ, मैं सामने वाली पार्टी से बोल रहा हूँ चार लाख पचास हजार डॉलर मुझे एक महीने बाद में दे। ठीक है सर, बात समझ में। पर दिक्कत क्या है, इसकी वजह से क्या होगा? इसकी वजह से सर जो 48.90 में कॉन्ट्रैक्ट ले रखा था उसको कैंसिल करना पड़ेगा और कैंसिलेशन चार्जेस देख लेंगे। तो पहले क्या करते हैं, और यहाँ no interest, no interest for delaying the receivable is earned. Sir ये क्या कहना चाहता है? वो कहना चाहता है कि जब मैं सामने वाली पार्टी को बोला कि आप आराम से देना पैसा, आराम से, जब मैंने बोला कि आराम से देना तो वो, वो कहेगा भाई मैं एक महीने लेट दूँगा ना, बोले हाँ एक महीने लेट देना तो खुश हो जाएगा। मैं कहूँगा थोड़ा सा इंटरेस्ट देना तो वो मुझे भगा देगा, बोले काहे का इंटरेस्ट, डिले तो आप ही करवा रहे हो। और जो cost of rupees fund is twelve percent, ये एक समस्या है, इसकी वजह से मुझे यहाँ पर sir cost of rupees fund twelve percent, इसका मतलब, इसका मतलब मैं आपको समझ, पहले फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट करें, 48.70 में ये जो 30 पॉइंट से ये प्लस कर देंगे हम अपने हिसाब से, 30 क्यों, तीन महीने वाला, सॉरी 45 क्या कर देंगे प्लस, ये आ गया, और सात लाख इतना हमको पे करना पड़ेगा तीन महीने बाद, पर पैसा आएगा और इसके लिए तो ऑलरेडी बुक है, पर ये पैसा तो एक महीने पहले आ गया, मैं कैश आउटफ्लो कब का निकाल रहा हूँ, तीन महीने बाद, तीन महीने बाद का, इस पे बारह परसेंट, और क्योंकि ये दो महीने में आ जाएगा तो एक महीने का हम इस पे इंटरेस्ट भी कमा लेंगे। ये पैसा जाएगा, ये पैसा आएगा, तो नेट कैश आउटफ्लो हमारा कितना जा रहा है, अगर हम सात लाख के लिए फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक कर, पर अगर हम कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दें और डिले कर दे तो रहा है क्या? नहीं सर, मैं कुछ नहीं कर सकता, कोशिश है उतनी सर, तो फिर तो काटना पड़ेगा। यस, बैंक का कौन सा था रेट? एक्सपोर्ट आने वाला था, तो बैंक ना कस्टमर से खरीदने वाला था, तो सर बाइंग रेट था, तो उसको काटने के लिए अपोजिट रेट लेना पड़ेगा। मतलब कौन सा रेट लेना पड़ेगा? Selling rate. Selling rate month कब कैंसिल हो रहा है सर? ये है स्पॉट और टू मंथ वाला रेट लेना पड़ेगा, मतलब forty eight point seven zero plus point three zero, तो फोर्टी नाइन हो गए। तो सर कस्टमर को लॉस हुआ तो forty five thousand, sir customer से फोर्टी फाइव थाउजेंड हम, that's it. वसूल कब किया जाएगा? दो महीने में कि आज? सर वसूल तो आज किया जाएगा, कैंसिलेशन चार्जेस आज वसूल किया। अब बचा हुआ है दो पचास, दो पचास के लिए हमने फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट बुक कर फोर्टी नाइन पॉइंट फोर one में ये, और कैंसिलेशन। बच्चों का कहना है सर कैंसिलेशन चार्जेस पे अपॉर्चुनिटी कॉस्ट उन्होंने इग्नोर लेना चाहिए। Question number hundred, early delivery हो रही है, मतलब अब स्वैप लॉस वगैरह आ रहा है। करीब करीब पंद्रह मिनट तो इन कॉन्सेप्ट में निकल जाएगा जिसमें अर्ली डिलीवरी होगी, ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट होगा। ठीक है सर, अच्छे से करना बेटे, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट। ऑन उन्नीस जनवरी bank A entered into forward with customer for sell. Bank ने सेल किया है डॉलर सात हजार, कौन सी डेट के लिए? बीस मार्च को। किस रेट पे? Forty six point six seven. Bank A और बी पर मत जाओ, ये है बैंक, इसका नाम है बैंक ए, इसको कुछ और नाम लिख देता हूँ, ठीक है, ये है बैंक ए, ओके सर। और इन कस्टमर को कहा कि हम आपको बेच देंगे डॉलर, सर डॉलर सात हजार, किस रेट पर? Forty six point six seven. कौन सी मार्च को? बीस मार्च को। बीस मार्च को मैं बैंक को मुझे बेचना है कस्टमर को फोर्टी सिक्स पॉइंट सिक्स के हिसाब से। अब यह forty six point six seven के हिसाब से मैं बीस मार्च को आँख खोलूँगा, मार्केट में रेट ज़्यादा हो गया तो मैं तो बर्बाद हो जाऊँ, मैं बैंक हूँ, तो क्यों ना <coughs> मुझे दूसरी बैंक से कवर कर लेना चाहिए। और इन्होंने दूसरी बैंक से कवर कर लिया कि दूसरी बैंक से बोला कि सुनो ना भाई, हमें एक दिन पहले उन्नीस मार्च को आप डॉलर दे देना forty six point six five five के।
तो ये भी फाइनल हो गया कि 46.655 के हिसाब से हमें 19 मार्च को डॉलर मिल जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत, ये थोड़ा स्लो चलूँ ना, टेक्निकल, that's it. तो फाइनल है, हमको, हम सपना देख रहे थे कि हम खूब कमाएंगे, खूब कमाएंगे, और ठीक एक महीने पहले कस्टमर आ गए। बोलता सुनो ना साहब, बैंक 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 बैंक, दिक्कत ये है, अब बैंक आए आपके पास एक महीने पहले, बोलते हैं सुनो मुझे डॉलर अभी चाहिए। भाई हमने कहा अभी क्यों आए, एक महीने बाद आना था। बोले अभी चाहिए ना यार, आप कैसे भी करके दो, हमारा मेरा कॉन्ट्रैक्ट है। और फडई का रूल बोलता है अगर कस्टमर पहले आ जाता तो आपको पहले देना होगा, पहले आ जाता तो आपको देना होगा, और जिस रेट पे बात हुई है उसी रेट पे देना होगा। पहले कुछ और रूल्स थे, अब देना तो होगा, दे कहाँ से यार। अब बताओ फेडई आप बहुत ज्यादा बोल रहे हो। बोले आप एक काम करो, आप मार्केट से खरीद के दे दो। हमने कहा ठीक, क्या करें। अब हम गए और इंटर बैंक 19 फेब को दो रेट है। अब सवाल ये है कि बैंक खरीदेगा तो ये वाला रेट, पर दूसरी बैंक बेचेगी तो सवाल है कि बिड आएगा कि आस्क। हम दूसरे 19 फेब, ये कौन सी डेट है सर, 19 फेब, 19 फेब को खरीद रहे हैं तो हमको ऐसा लग रहा है कि बिड आना चाहिए, पर दूसरी बैंक कहेगी कि वाह क्यों बिड, आस्क आना चाहिए। अब किसके एंगल से सोचना है कि अटकी है, तो आप ही ने तो बत-, एक शब्द यूज किया, पता नहीं वो शब्द मुझे याद नहीं आ रहा, गरज, गरज किसकी है, जिसकी गरज है वो कस्टमर। सर गरज तो इसकी है, सर ये गरज शब्द कहाँ आया? बच्चों लोगों ने मुझे बताया कि गरज का मतलब, ओके सर इसकी गरज है तो इसका प्रॉब्लम है ना सर, सीधा बोलो ना, इसका प्रॉब्लम है तो ये कस्टमर, ये बैंक बोलेगी बैंक सी हम तो अपने हिसाब से चलेंगे और हम 19 फेब को बेच रहे हैं तो हम ये वाला रेट 56.58 डबल, ठीक, 56.5800 को खरीदेगा मजबूरी में 19 तारीख को। सर इसमें मार्जिन कभी नहीं आएगा, बैंक के का बैंक के साथ ट्रांजैक्शन में मार्जिन नहीं आता, और 56.67 का बेच के उसका खत्म करेगा, टेंशन खत्म। Yes sir. अब दिक्कत क्या है? दिक्कत यह है कि ये बैंक और परेशान है। क्यों परेशान है यार? उस बैंक से तो मैंने, अ, उसका खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, वो बैंक तो चढ़ाई कर देगा 20 मार्च को, 19 मार्च को, क्या करूं? अब जो आएगा डॉलर उधर से तो आएगा ना भाई, क्योंकि इससे तो कॉन्ट्रैक्ट कर चुके हैं। तो चलो ना यार एक काम करते, इस बैंक से और बात करता हूँ यार मेरे पास जो डॉलर आने वाला वो खरीदोगे क्या? बोले खरीद लेंगे, 1 मंथ फॉरवर्ड हम खरीद लेंगे 46.355।
Forty six point three five, that's it, one month forward. अब सवाल ये है कि इस कस्टमर की वजह से बहुत कुछ हुआ है, बहुत कुछ हुआ, इसने बिल्कुल बर्बाद कर दिया। कड़ाई के रूल बोलते हैं, आप उसी रेट पे तो दो, हम ये नहीं बोल रहे कि इतना ही पैसा वसूल करोगे, पर इसकी वजह से आपको जो भी नुकसान हुआ सबके सब पैसे वसूल कर। ठीक है, हमने कहा सात हजार into forty six point six seven तो वसूल करें। सर इसको क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है स्वैप, एफएक्स स्वैप बोलते हैं। स्वैप, स्वैप, स्वैप मतलब सर आपने बाई किया और फिर सेल किया इस बैंक को, इसको बोलते हैं बाई सेल स्वैप। और इसकी वजह से जो लॉस हुआ है तो वो कस्टमर से वसूल किया। नो डाउट अगर गेन होगा तो हम वापस भी करते। तो सबसे पहले इस भाई साहब से क्या सात हजार into forty six point six seven, अच्छा पहले बाई सेल स्वैप देख रहे। ओके सर, हमने खरीदा forty six point five eight और बेचा है फोर्टी सिक्स, मतलब सर हमको लॉस हो गया सात हजार डॉलर पर। सर पंद्रह सौ पचहत्तर का लॉस हो गया, this is swap loss. तो स्वैप लॉस सामने वाले से मतलब इस भाई साहब से क्या वसूल, सर पहले तो सात हजार इंटू फोर्टी सिक्स ये वसूल करेंगे, ये कहाँ से आया मालूम है ना, हमने उसको बेचा था। और सर पंद्रह सौ पचहत्तर तो हम क्या वसूल करेंगे, स्वैप लॉस। और एक चीज, ये स्वैप लॉस कभी भी ये स्वैप लॉस या स्वैप गेन होगा। अब मैंने कहा सुनो कस्टमर, और एक चीज चाहिए, क्योंकि आप जल्दी आ गए थे। बोले हाँ जल्दी आ गया था, आप जल्दी आ गए थे तो मुझे पैसे खर्च करने पड़े। कितने पैसे खर्च करने पड़े? बोले आपको मैंने बेचा forty six point six seven और मैंने खरीदा forty six point five eight, तो बोले मेरा पैसा इस दिन, इस दिन की बात हो रही है, जिस दिन आप आए, अच्छा सर, जिस दिन आप आए उसकी वजह से मेरा पैसा कितना ब्लॉक हुआ वो देख लेते हैं, मतलब कैश इनफ्लो या कैश आउटफ्लो उस दिन देखना, उन्नीस फेब को कितना पैसा आया या गया, उन्नीस फेब की बात। सर उन्नीस फेब में सात हजार into forty six point six seven उसको बेचा कस्टमर को, तो सर उससे पैसा आया और उन पैसों को कहीं और दिया दूसरी बैंक को, सर ये पैसे दे दिए, कैश आउटफ्लो है। तो सर छह सौ तीस हमारे पास एक्सेस बच गया था, इसकी वजह से, कस्टमर की वजह से। तो कस्टमर ये कह रहा है कि देखो भैया छह सौ तीस रुपये आपके पास बचा, जबरदस्ती का बच गया, तो उस पे जो इंटरेस्ट वो तो देने का बच बनता है। तो बोले उस पे बारह परसेंट के हिसाब से, क्योंकि मैं एक महीने पहले आया था, छह रुपए तीस पैसे इंटरेस्ट में कस्टमर मुझसे वसूल करेगा, इसको बोलते हैं interest on inflow of fund. ये वसूल करेगा, ये वसूल करेगा, ये पैसा काटेगा, तो नेट कितना आ गया, और सौ रुपए फ्लैट चार्ज दे रहा।
ओके सर, काम काम की बात याद रखें, काम काम की बात याद रखना, अर्ली डिलीवरी में ये सब कुछ आएगा। इसको क्या बोलते हैं? स्वैप लॉस। काम की बात, अगर अर्ली डिलीवरी और स्वैप लॉस हो रहा है इसकी वजह से कस्टमर, तो जो वसूल करना है वो तो करेंगे, साथ में स्वैप लॉस भी वसूल करेंगे। ठीक है सर। और सर अगर स्वैप गेन होता तो, तो हम वापस कर देते, हमारा कोई कस्टमर से कोई दुश्मनी नहीं, आपकी वजह से लॉस है तो हम वसूल करेंगे, आपकी वजह से गेन हो रहा है तो हम आपको दे देंगे। और इंटरेस्ट ऑन इनफ्लो, उस दिन पैसा 19 तारीख को हमारे पास नेट कुछ बचा है क्या, क्या हमारी जेब से गया जबरदस्ती का एक्स्ट्रा चला गया तो सामने वाले से इंटरेस्ट ले लेंगे। और सर अगर उसकी वजह से कुछ हमारे पास पैसा बचा है तो हम इंटरेस्ट दे देंगे, ठीक है। बाकी यार वो क्यों नहीं आएगा, वो भी तो लॉस है, वो सब कहानी हमारी हो चुकी। जो बता रहा हूँ भाई मत करो ना यार ज़्यादा, आप क्लास देख लो, ज़्यादा दिक्कत हो रही तो बाकी सारी चीज़ें यही है। ये swap loss, outflow of fund, inflow of fund, उस पर इंटरेस्ट देख ले। ओके, क्वेश्चन नंबर 101, ये भी करवाना जरूरी है, अच्छा क्वेश्चन। पहली बात कहे चाहे उन्होंने बोला हो चाहे नहीं बोला हो, आप ये मान के चलोगे अगर अर्ली डिलीवरी है तो अर, अच्छा एक बात मैं आपको ये बता कि कहीं भी ये कवर रेट का यूज नहीं हुआ, अगर देखा जाए तो स्वैप लॉस ये निकल गया, इनफ्लो आउटफ्लो ये निकल गया, इसका यूज नहीं होता, तो it means early delivery में इसको हम देखेंगे ही नहीं, कवर हुआ हो चाहे ना हुआ हो, हम मानेंगे कि कवर था। उस पर क्वेश्चन बना हुआ है 101। सर एक क्वेश्चन तो करवा चुके हो, पर ये क्वेश्चन अच्छा है, करवाऊं कि नहीं? करवा दो सर, इस टाइप का इलस्ट्रेशन इस टाइप का है, मुझे याद आया। पढ़ते हैं। फर्स्ट अक्टूबर 2020 मिस्टर गुरु, गुरु गुरु एक्सपोर्टर है, एक्सपोर्टर है तो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट मतलब बैंक क्या करने वाला है, बैंक एक्सपोर्टर तो बैंक परचेज ही करेगा, सिंपल सी बात है। एक लाख डॉलर इकतीस दिसंबर को कितने में बात हुई है, 75.4। सबसे इंपॉर्टेंट है ये डायग्राम है ना भाई। तो सर 75.40 में हम खरीदेंगे, तो कहीं ना कहीं इसने बेचने का कुछ किया होगा, हालांकि, अ, क्वेश्चन में नहीं लिखा है पर हम मान के चलेंगे कवर हो रहा है। कौन सी डेट की बात है, इकतीस दिसंबर। 30 नवंबर को भाई साहब मिस्टर गुरु आ गए, और बोलते हैं हमको चाहिए, दे देंगे। हमने कितने में बात किया था, 75.40, तो देना तो पड़ेगा, पर दूसरी बैंक से खरीदना पड़ेगा। कितने में, 75.2। ओके सर, 75.22 में खरीदना पड़ेगा। अब जब ये एक महीने बाद मांगेगा तो हमें कहीं और से खरीदना पड़ेगा। तो हमने कहा कि चलो वन मंथ फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते, दूसरी बैंक बेचेगी 75.27 प्लस 75.42 में मैं कोई दूसरी बैंक से खरीद कर इसको दूसरी वाली बैंक को दे दूंगा। ये तो हो गया स्वैप लॉस, इन दोनों के बीच का डिफरेंस। तो सामने स्वैप लॉस या गेन कुछ भी हो सकता है। और 75.40 मतलब सामने वाले को से मैं, सामने वाला मुझे बेच रहा तो उसको मैं कितना पैसा देने वाला। तैयार हो? पहले स्वैप लॉस निकाल ले। तो 75.22 के हिसाब से हम बेचेंगे और 42 के हिसाब से हम खरीदेंगे, मतलब सर हमको तो लॉस हो गया, स्वैप लॉस। उसके अलावा सामने वाले से, कस्टमर से एक तो जिस रेट पे बात हुई है वो, साथ में स्वैप लॉस। अच्छा ये कैश इनफ्लो आउटफ्लो निकाल रहे हैं, चलो वो भी देख लेते हैं। कैश इनफ्लो आउटफ्लो क्या होगा जरा देखें हिसाब किताब। सर हम डॉलर खरीदेंगे तो पैसे देना पड़ेगा और इधर बेचेंगे मतलब पचहत्तर लाख बाईस हजार आएगा, पचहत्तर लाख बाईस हजार आएगा और हमको देना पड़ेगा पचहत्तर लाख चालीस हजार एक महीने पहले। तो सर अठारह हजार मेरे पास आउटफ्लो है, तो मुझे इंटरेस्ट वसूल करना पड़ेगा सामने वाले से टू सेवेंटी फाइव पॉइंट। चलो कितना वसूल करेंगे, सामने वाले को बेचा तो ये आएगा, स्वैप लॉस का वसूल करेंगे और इंटरेस्ट का भी सामने वाले से वसूल करेंगे। इट मीन्स ये आएगा, उसमें से स्वैप लॉस काटेंगे और ये इंटरेस्ट काटेंगे, बचा हुआ आपको दे देंगे। इनफ्लो आउटफ्लो आप मैनेज करो। अब ये एक पॉइंट पूछे, पॉइंट ये पूछा था क्वेश्चन में, अगर जो मिस्टर गुरु है उसके पास तो डॉलर पहले आ रहा है, बोले वो डॉलर ना मत करो कैंसिल, उसको कहीं लगा दो जिस पे आप तीन परसेंट कमाओगे। तो बताइए क्या बेटर होगा, कैंसिल क्यों कर रहे हो, एक महीने तक यूज कीजिए और फिर तो रेट आपका बुक है, ठीक है। <clears throat> तो बोले जो एक लाख डॉलर आ रहा है उसको हम तीन परसेंट के हिसाब से थर्टी वन डेज के हिसाब से लगाएंगे तो सर इतना डॉलर आ जाएगा, बिल्कुल two fifty four point seven nine dollar. इसके लिए तो ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट बुक है पचहत्तर लाख चार, और इसके लिए हम सेवेंटी फाइव पॉइंट थ्री टू के हिसाब से बेच देंगे। सर ये कौन सा रेट है तो आपको निकल जाएगा, ये इसके लिए तो फॉरवर्ड रेट बुक नहीं था ना, इसके लिए तो ऑलरेडी बुक है। ओके तो सर इसके लिए वन नाइन वन नाइन आ जाएगा, कौन सा रेट है, वन मंथ फॉरवर्ड ही आएगा और कोई बात ही नहीं, फॉरवर्ड यूज कर लेंगे। बैंक खरीदेगा seventy five point two two minus seventy five point one two.
कौन सा वाला रेट? बैंक डॉलर का ठीक प्लस होगा 75.22 प्लस 0.1 स्वैप है ना मार्जिन सब। बात तो बस इतनी सी है, इस ये पूरा की पूरा आप 75.40 से मल्टीप्लाई नहीं करना, ये 75.40 और ये 75 point okay this is the question, question number 95। एक ही क्वेश्चन करवाऊंगा, अच्छे से करवाऊंगा। ये है ओवरड्यू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। चलो देखें, पढ़ते हैं। इलस्ट्रेशन नंबर 9 है, वैसे अगर देखा जाए 9 मिलेगा। सर इंपोर्टर ने बुक किया है फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट 10 अप्रैल डॉलर का 2 लाख, 10 जून। इंपोर्टर शब्द लिखा है तो इंपोर्टर खरीदेगा 2 लाख डॉलर 64.4 के हिसाब से, और बैंक ने अपनी पोजीशन कवर किया 64.2800। ये जो फॉर्मेट है ना, ये जो दिख रहा है ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, ये डायग्राम। तो बैंक ने कहा कि हम आपको भेज देंगे 70 और 10 जून को sixty four, sorry, sixty four point four zero zero के हिसाब से और sixty four point two eight double zero के हिसाब से हम खरीद लेंगे। ये बात हो चुकी है। बात कब की है? 10 जून। सर इस अटेम्प्ट में आया था तो कोई चांसेस है कि आने के? आ गया तो खेल खत्म। ठीक है सर, बात हो गई। यह ड्यू डेट सी, और इंटर बैंक रेट दे रखा 10 जून को और 13 जून। सर स्पॉट जून का मतलब क्या? स्पॉट जून एक होता फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, एक होता optional, option forward contract. Sir option forward contract भी होता है यार। स्पॉट जून का मतलब होता है कि कस्टमर आपके पास, याद है मैंने करवाया हूँ क्लास, कस्टमर आपके पास ऑप्शन है कि आप जून में कभी भी डॉलर खरीद सकते, कभी भी, 10 जून, 20 जून, 15 जून, जब आपको खरीद। यस। अच्छा सर, ऑप्शन फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट, ये तो पहली बार सुने। हाँ बताया हूं ना यार क्लास में, पहली बार सुने।
इस स्पॉट जुलाई का मतलब सर जुलाई में कभी भी। अब 10 जून और 13 जून का रेट दे रखा है, एक्सचेंज मार्जिन दे रखा है point one percent, interest on outlay of fund बारह परसेंट। इंपोर्टर भाई साहब ने रिक्वेस्ट किया यहाँ 13 जून को, यहाँ 13 जून है, 13 जून को रिक्वेस्ट किया कि प्लीज एक्सटेंड कर दीजिए और एक्सटेंड करके 10 अगस्त कर। क्या 10 जून तक हमने वेट किया? यस। क्या कस्टमर आया? नहीं। तो हमने कहा चलो इंतजार करेंगे, एक दो दिन में आ जाएगा, आ जाएगा। और भाई साहब 13 जून को आया, तो 13 जून को तो वैसे भी कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल करना ही पड़ेगा, ठीक है। अब 13 जून, अब इस स्थिति में क्या चीजें होगी बिल्कुल ध्यान से समझ। हमने कवर कर रखा था इस बैंक से, 10 जून को कस्टमर आएगा, आया ही नहीं, पर ये बैंक बोल रही आपको खरीदना पड़ेगा, आपने खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट किया, मैंने खरीदा, अब खरीद तो लिया, करूँ क्या? तो मैंने कहा मार्केट में बेच दूँगा, मैंने 10 जून को ही बेच दिया। कितने में सर ये बैंक खरीदेगी? बात कब की चल रही है? 10 जून की। सर 10 जून को दूसरी बैंक खरीदेगी तो sixty three point eight triple zero में खरीदेगी, यहाँ तक ठीक है। ये एरो क्यों बना सर? इधर से आ गया 10 जून को तो इधर देना तो पड़ेगा 10 जून को, कोई बात ही नहीं, ये भी 10 जून का ही रेट है, दस जून को। पर इसको भी एक चिंता है, चिंता किस बात की है भाई साहब, 10 जून को तो हमने काम खत्म कर दिया और ये जो इंपोर्टर है ये एक दो दिन बाद आया, तो चलो ना बैंक के, इस बैंक से बोलते हैं कि चलो यार हम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं। कब करेंगे? बोले जून का जो भी rate available, option forward contract, जून के लिए कोई फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल है क्या, हम खरीदने का कॉन्ट्रैक्ट कर रहे हैं। तो बोले है, जून का जो रेट है, क्योंकि हम बेचेंगे तो हम बेचेंगे sixty three point nine five double zero. सारी बात समझा चुका हूं कि ऐसा क्यों है, और समझा क्या चुका हूं, इस पे हमारा एक घंटा डिस्कशन हुआ है, मेरे ख्याल से इतना तो याद होगा। ये, ये पहले से बुक था, ये मजबूरी बन गई, इधर से आएगा तो इधर निपटाना पड़ेगा, और ये दो दिन बाद तीन दिन बाद आ गया तो यहां से खरीद एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया खरीदने का और बात खत्म। और ये भाई साहब कब आया? 13 जून। 13 जून को आया। भाई आप 10 के बाद कभी भी आओ, 11 आओ, 12 आओ, 13 आओ, कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल करना पड़ेगा, अर्ली डिलीवरी है नहीं है, तो हमेशा आप एक्सटेंड करवाइए, कॉन्ट्रैक्ट तो कैंसिल होगा ही होगा। और बेचने का था ये 13 जून को वापस खरीदने का रेट कौन सा है सर? Sixty three point six double zero, और इसमें मार्जिन भी तो एडजस्टमेंट होगा क्योंकि कस्टमर के साथ हो रहा है, तो मार्जिन कितना परसेंट है? 0.1। पहले नंबर पे क्या मांगा?
सर पहले नंबर पे मांगा है कैंसिलेशन रेट, तो sixty three point six eight double zero margin minus हुआ है, बिड में से मार्जिन माइनस होता है तो सिक्स वन सिक्स थ्री आया, तो हमने उसको राउंडेड ऑफ करके सिक्स वन सेवन फाइव। यहाँ तो कोई दिक्कत है। दूसरा दो लाख डॉलर पे कितना पेबल होगा, तो कैंसिलेशन अमाउंट बैंक ने, कैंसिलेशन रेट मतलब वो वाला रेट, बिड वाला। तो तेरह जून को क्यों रेट ले रहे हो वो आपको पता है, तेरह जून को कस्टमर आया तो उस दिन कैंसिल होने वाला है ना। तो सर सेलिंग रेट बैंक का ओरिजिनल रेट था बेचने का, बैंक का वापस से खरीदने का, तो जो भी होगा वो इतना रुपए तो हम कस्टमर से वसूल करेंगे ही करेंगे, क्योंकि ये हमारा प्रॉफिट है तो बनता ही है कैंसिलेशन। ये तो पहले जो था वही है। Sir swap loss, swap loss आपको पता है, स्वैप लॉस कौन कौन सा होता है सर? स्वैप लॉस यही है, sixty three point nine five का खरीदा, sixty three point eight sir swap loss हुआ, वो भी हम वसूल कर। और सर स्वैप गेन होता तो, अगर स्वैप गेन होता तो हम कस्टमर को ट्रांसफर नहीं करते। सर अर्ली डिलीवरी में करते थे, इसमें नहीं करते। अब सर इंटरेस्ट की भी बात कर लें, किस दिन ये घटना घटित हुई? दस जून को। दस जून को हमने खरीदा तो हमारे पास से पैसा गया, हमारे पास पैसा आया। देख लेते इनफ्लो या आउटफ्लो। कैश आउटफ्लो, ये हमने खरीदा और ये हमने बेच दिया, तो हमारे पास नाइन्टी सिक्स थाउजेंड आउटफ्लो है, तो उस पर हम इंटरेस्ट भी लेंगे, तीन दिन का इंटरेस्ट, और ये आएगा इंटरेस्ट ऑन आउटफ्लो होता तो हम ट्रांसफर नहीं करते। तो अब सामने वाले से कितना पैसा वसूल, न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट भी मांगा, न्यू कॉन्ट्रैक्ट, इसमें बच्चों को ज्यादा कंफ्यूजन, न्यू कॉन्ट्रैक्ट रेट बताओ, सामने वाला कस्टमर तेरह जून को आया और कब के लिए एक्सटेंड करने के लिए बोल रहा सर अगस्त, तो अगस्त का रेट ये है। तो मैंने क्या नाम दिया, ऑप्शन फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट। अगस्त का कभी भी बच्चों का कहना सर दस जून, तेरह जून को अगस्त मतलब दस अगस्त, दस अगस्त तो यहाँ आ जाएगा ना। बच्चे बोलते नहीं यहाँ का रेट ये, भाई यहाँ का रेट क्यों आएगा? अब तो यहाँ तेरह जून में कस्टमर आया, वो यहाँ आके खड़ा हो गया और उस दिन ये अवेलेबल रेट से आप इधर का ले ही नहीं सकते। अगस्त का बैंक का कौन सा है सर? बैंक का बेचने का रेट है तो sixty four point two five double zero और उसमें मार्जिन प्लस हो जाएगा कॉन्ट्रैक्ट, और राउंडेड ऑफ करके ये कस्टमर से कितना वसूल करोगे तो ये आ गया।
ठीक है, ओके। अब यार देखो यार सारे क्वेश्चन तो मैं करवा नहीं सकता, मैं नोट्स लिखवा दिया था कि भाई अगर कस्टमर आता है ड्यू डेट तक, बीच में कभी भी आ जाता है, नहीं यहाँ तक does not come due date तक, यहाँ तक तो नहीं आया और इसके बाद में तीन दिन में कभी भी आ गया, तो क्या होगा? तीन पॉसिबिलिटी है, पॉसिबिलिटी या तो कैंसिल कर देगा वो कॉन्ट्रैक्ट, या तो एग्जीक्यूट कर देगा, या एक्सटेंड कर देगा, तीनों में से कुछ भी हो सकता है। आप कुछ भी करो, किसी भी हालत में ओरिजिनल कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल होगा। अब तीन अमाउंट कौन कौन सा रिकवर होगा, एक तो स्वैप लॉस, एक तो कैंसिलेशन चार्जेस और interest on outlay of fund. कहां से कहां तक सर? ड्यू डेट से जिस दिन कस्टमर आके कैंसिल कर, अगर दो दिन में आ गया तो दो दिन का इंटरेस्ट, और सर अगर बाद में आया तो बाद में, due date to cancellation date, cancellation date ये भी हो सकती है, ये भी हो सकती है, कुछ भी हो सकती है। अब वो amount shall not be transfer to customer, मतलब मतलब स्वैप लॉस ट्रांसफर नहीं होगा कस्टमर को, कैंसिलेशन चार्जेस भी नहीं होगा और इंटरेस्ट अगर उससे वसूल करना तो वसूल करेंगे, लेकिन उसको ट्रांसफर नहीं होगा। सर इस पे एक वीडियो डाल सकते हो कि डिटेल में डाल दूंगा, आप बोलोगे तो। केस नंबर टू, अगर कस्टमर यहां तक नहीं आया, यहां आया तो भैया कहीं भी आओ, यहां ऑटोमेटिक कैंसिल, और आपका जो इंटरेस्ट यहां से यहीं तक का काउंट होगा, ऐसा लिखा है फडाई के रूप। ओके, 96 मैं नहीं करवा रहा हूँ, कर लेना, प्रैक्टिस के लिए अच्छा है, कर लेंगे आप। सारे क्वेश्चन तो नहीं करवा सकता है। और सर 98 ये भी नहीं करवा रहा हूँ, प्लीज़ कर लेना, पर ये क्वेश्चन अच्छा है। That's it, cancellation खत्म, लंबा खींच लिया, पूरा एक घंटा कैंसिलेशन चला, चलना ही था। अब खत्म हो गया हमारा फॉरेक्स। छोटे छोटे पॉइंट है, छोटे छोटे क्वेश्चन है, मतलब क्वेश्चन बड़े बड़े हैं, पर अब ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है करवाने वाला। तो सर स्टार्ट करें क्या? बात किसकी है? Foreign currency. Foreign currency account याद करो, एक नोस्ट्रो होता था, एक वॉस्ट्रो होता था, एक लोरो अकाउंट। नोस्ट्रो अकाउंट मतलब अवर अकाउंट विथ you, मतलब सर, मतलब सर, मतलब भैया अगर आप वैसे ये आपकी बैंक है इंडिया और ये है कस्टमर। अब यार बैंक बोल रहा है मुझको, ये है सामने वाली पार्टी, मैंने कहा यार मुझे ना इसको डॉलर देना, इस भाई साहब को डॉलर देना, मैं आपको रुपया तो दे दूंगा, अब डॉलर कहाँ से दोगे? कैसे कुछ बैग वैग में भर के दोगे डॉलर? बोले नहीं नहीं नहीं, यूएस में ना हमारी वहाँ का बैंक है, वहाँ हमारा एक अकाउंट है और नो डाउट वहाँ डॉलर में ही होगा, तो आप हमें रुपया दे दो, हम वहाँ की बैंक को फोन कर देंगे और वो उतने जितना भी डॉलर बनता वो इसको दे देगा, आप क्यों टेंशन।
अच्छा, इस अकाउंट का नाम क्या है? इस अकाउंट का नाम है नोस्ट्रो। और ये कौन सा अकाउंट होता है सर? करंट अकाउंट होता है। तो हमारे एग्जाम में आता है कि चलो यार इस नोस्ट्रो अकाउंट में कब पैसा कम हो जाता है, कब पैसा ज्यादा हो जाता है, इसकी ट्रांजेक्शन हम बोलते जाते हैं, आप डेबिट क्रेडिट कर सकते हो कि ये अकाउंट आता है नोस्ट्रो। बाकी वॉस्ट्रो और लोरो मैं नहीं करवा रहा हूँ, वो आता भी नहीं। तो नोस्ट्रो अकाउंट में दो चीजें बनाई जाता है, कैश पोजीशन और एक्सचेंज पोजीशन। सर वो समझाओगे क्या? एक एग्जांपल है 82, 82 के हिसाब से मैं समझाने की कोशिश करूँ। सर एक्सचेंज पोजीशन क्या? एक्सचेंज पोजीशन का मतलब है कि आपने लॉन्ग किया है कि शॉर्ट किया। सर क्यों बनाते हैं एक्सचेंज? कैश का तो समझ में आता है कि ये पता करने के लिए कि कितना डॉलर्स अवेलेबल है। एक्सचेंज पोजीशन की जरूरत क्यों पड़ती है? इसलिए पड़ती कि क्योंकि कभी भी बैंक अपना जो पोजीशन है वो ओपन नहीं रखना चाहता बहुत ज्यादा। यार मेरा लॉन्ग पोजीशन है, मैंने खरीद के रखा, भैया बर्बाद हो जाओगे, उसको हम काट देते हैं। ठीक है, क्लास में डिस्कस हो गया यार ये सब कॉन्सेप्ट। अब इसमें नोस्ट्रो अकाउंट में एक लाख डॉलर डिपॉजिट की, तो ये कैश पोजीशन है, क्रेडिट होता है, भाई आपके अकाउंट में पैसे जमा हुआ, क्रेडिट हो गया। पर आपने आपने डॉलर खरीद के रखा तो डर तो है। आप क्या चाहोगे सर? बढ़े बढ़े चाहोगे ना, आपने डॉलर खरीदा, आपका लॉन्ग पोजीशन, आप चाहोगे कि बढ़े, लो पर कम हो गया तो, तो सर आपका ऑलरेडी कौन सा पोजीशन है? लॉन्ग पोजीशन। ठीक, हाँ बोलो। और सुनो, अब ये मत बोलना हम पहली बार पढ़ रहे हैं, तो भाई हाथ जोड़ता हूँ, अगर आप पहली बार पढ़ रहे हो तो मैं कुछ नहीं कर सकता, और क्या करूं, इतना टाइम वैसे भी बर्बाद हो चुका। दूसरा ट्रांजेक्शन सर स्पॉट सेल किया। स्पॉट सेल मतलब सामने वाले कस्टमर को बोला लाओ पैसे दो और वहां से जाकर डॉलर ले लो, बस मेरे अकाउंट से गया हजार डॉलर, और मेरा पोजीशन अब एक लाख नहीं बचा, क्योंकि बीस हजार तो मैंने निकाल दिया डॉलर, तो अब मेरा अस्सी हजार ही बचा। Okay, forward contract, forward sell किया बीस हजार dollar. Forward sell, forward sell में क्या होता था सर? फॉरवर्ड सेल में अकाउंट में से तो कम नहीं होता था, लेकिन मैंने सामने वाले पर्सन से बात कर चुका हूँ कि सुनो तीन महीने बाद रुपया दोगे और मैं आपको डॉलर भेज दूंगा, डॉलर बेच दूंगा। मेरा पोजीशन में तो फर्क पड़ गया, मेरा रिस्क खत्म हो गया। कितने का रिस्क? मैं रिस्क, मैं रिस्क सर पोजीशन से क्या बताना चाहते हो कि मेरा कितने का रिस्क है? अभी एक लाख डॉलर पे रिस्क था, रेट कम हो गया तो बीस हजार तो मैंने शॉर्ट मार दिया, अब मैंने कहा अस्सी हजार का डर है रेट कम ना हो जाए, फिर मेरा मालूम है बीस हजार बिकेगा ही बिकेगा, मैंने फॉरवर्ड सेल कर दिया। मैंने कहा अब यार अब साठ हजार का टेंशन है, तो मैं वो टेंशन कितने का रह जाएगा लास्ट में वो पता करना चाहिए।
तो फॉरवर्ड सेल का यहाँ तो फर्क पड़ेगा, हालांकि मेरे अकाउंट से कम नहीं हुआ, पर मुझे मालूम है कि बीस हजार मेरा बिकेगा ही बिकेगा, कोई रोक नहीं सकता। तो मैं वो टेंशन कितने का रह जाएगा वो पता करना चाहिए। ओके सर, तो फॉरवर्ड सेल में शॉर्ट पोजीशन, ठीक है। आगे फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल हो गया तो जो कैंसिल हो गया था अपोजिट मार देंगे, दस हजार का और टेंशन आ गया यार, बीस हजार का हो गया था पर फिर दस हजार का टेंशन। सर इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब सर इसमें स्पॉट का इफेक्ट पड़ता है, फॉरवर्ड का इफेक्ट नहीं पड़ता, इसमें पड़ता है। सर स्पॉट बाई किया तो यहां भी फर्क आएगा, यहां भी फर्क आएगा। फॉरवर्ड बाई किया तो सिर्फ यहां फर्क आएगा। बिल परचेस किया, बिल क्या होता है सर अभी मत समझो, बिल परचेस किया मतलब बाई, फॉरवर्ड बाई आएगा, bill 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 of exchange, bill of exchange, बात समझ में आ गई होगी, बाकी मेरा वीडियो डला हुआ है डिटेल। सर ड्राफ्ट इश्यू किया, इसको मैं समझा देता हूँ, मैंने याद करो मैंने एक एग्जाम्पल करवाया था, आपको बाहर जाना है, किसी कॉलेज वॉलेज में एडमिशन लेना है, आपने डीडी बनवाया, हाँ सर डीडी बनवाया, और डीडी बनवाया और मैंने डीडी इश्यू कर दिया, बाद में आपने रुपया दे दिया, मैंने कहा वो आप लगा देना कॉलेज में, कॉलेज वाला वहाँ मेरा करंट अकाउंट में लगा देगा, उनको डॉलर मिल जाएगा, विदेश में पढ़ना था। तो जब मैंने डीडी इश्यू किया, जब सर डीडी इश्यू किया तो मेरे अकाउंट से माइनस होगा, यहां से भी माइनस होगा, लेकिन तब जब वो डीडी वहां लग जाएगा, तब ड्राफ्ट वहां लगेगा ना, तब मेरे अकाउंट से पैसे निकलेगा। अभी तो मेरा शॉर्ट पोजीशन है, पर वो भाई साहब ने डीडी कैंसिल कर दिया, कैंसिल कर दिया तो यहाँ, और सर अगर डीडी परचेस करते तो प्लस हो जाता। ठीक है सर, यहां तक बात समझ। इन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है सुनो, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है, जब मैंने क्लोजिंग बैलेंस निकाला एटी एट थाउजेंड डॉलर है मेरे पास, तो बहुत अच्छी बात है, रहना भी चाहिए, ज़्यादा रहना तो अच्छा है हमारे लिए। और जब मैं एक्सचेंज पोजीशन निकाल रहा हूँ तो मेरा एक्स्ट्रा लॉन्ग पोजीशन है एटी सेवन थाउजेंड का, ये टेंशन है। एटी सेवन थाउजेंड का मेरा खुला डॉलर दिख रहा है और मैं सोच रहा हूँ रेट बढ़ेगा और रेट कम हो गया तो एटी सेवन थाउजेंड का आपका लॉन्ग पोजीशन है। अब यार मैनेज कितना करना, तो यार अब सबसे पहले कैश पोजीशन में हम ये चाहते कि एटी एट थाउजेंड नहीं, इसको नाइन्टी थाउजेंड करें, तो भैया डॉलर खरीद के डाल दो अपने अकाउंट में। हमने डॉलर खरीदा और क्योंकि हम बैलेंस ज़्यादा रखना चाहते तो हमने दो हज़ार डॉलर खरीद के डाल दिया, स्पॉट बाई कर लिया, पर उसकी वजह से मेरा ये जो पोजीशन है और बढ़ गया और ये 87 से कितना हो गया सर, 89,000 हो गया।
अब क्वेश्चन ये बोलेगा इसको 2000 ज़्यादा बढ़, इसको हमको 90,000 मेंटेन करना, तो सर 2000 डॉलर खरीदेंगे स्पॉट बाई, पर उसकी वजह से ये 89,000 आ गया। बोले इसको हमको कम करना और हमारा ओवरबॉट पोजीशन सिर्फ 20,000 रखना है। क्या करें, स्पॉट करोगे तो इस पर फर्क पड़ेगा, सब फॉरवर्ड सेल कर देते हैं, कम करना है ना पोजीशन तो सेल ही तो करना पड़ेगा, सेल कर देंगे, जो भी डिफरेंस आएगा वो देख लेंगे कितना। वही मैंने लिखा। अगर नब्बे हजार, सबसे पहले कैश पोजीशन देखना है सर, इतना मेंटेन करना तो स्पॉट बाई आ जाएगा। इसकी वजह से हमारा ओवरबॉट पोजीशन कितना हो गया 89,000, और हमको कितना रखना है 20,000, तो फॉरवर्ड सेल कर देंगे 69। ठीक, ओके। ये नोट्स लिखवा रखा था कि कहाँ कहाँ फर्क पड़ेगा। रेमिटेड बाय टीटी बोलेगा या स्पॉट सेल बोलेगा, एक ही बात सर, कैश में से कम हो जाएगा और इसको short position. Forward sell cash position में फर्क नहीं पड़ेगा, सिर्फ एक्सचेंज पोजीशन में फर्क पड़ेगा। टीटी परचेस मेरे ख्याल से पढ़ लोगे तो 102 कर लेना भाई। ओके सर, टी वाई के 51 है सर, करवा दो ना प्लीज़, टी वाई के वाले क्वेश्चन तो कम से कम करवा दो। सर नॉस्ट्रो अकाउंट में एक लाख डॉलर पड़ा है, किधर है नॉस्ट्रो अकाउंट, ये है सर एक लाख डॉलर, और ओपनिंग ओवरबॉट पोजीशन है, मतलब लॉन्ग पोजीशन पचास हज़ार, मैंने ऐसी भी रफ में करवा दिया था। सर बिल परचेस किया सर, यहाँ फर्क पड़ेगा अस्सी हज़ार, फॉरवर्ड में फर्क नहीं, अ, कैश में पोजीशन फर्क नहीं पड़ेगा। सोल्ड किया साठ हज़ार, फॉरवर्ड परचेस कैंसिल हो गया, परचेस कैंसिल हो गया तीस हज़ार, इधर कोई फर्क नहीं पड़ता। रेमिटेड बाय टीटी, यहाँ भी फर्क पड़ेगा और यहाँ भी फर्क। और ड्राफ्ट कैंसिल हो गया, कैंसिल याद करो डीडी कैंसिल, सर यहाँ फर्क पड़ेगा, दिख रहा है आपको। ये बैलेंस में पच्चीस हज़ार क्रेडिट बचा और ये पाँच हज़ार ओवरबॉट पोजीशन। क्रेडिट बैलेंस आपको तीस हज़ार रखना, तो पाँच हज़ार और हमको स्पॉट बाई करना, over sold position. Spot buy करोगे तो ये जीरो हो जाएगा। बोले पर दस हज़ार रखना आपको ओवरबॉट पोजीशन, बोलो बोला है तो करना पड़ेगा, दस हज़ार फॉरवर्ड बाई कर लें। सिंपल क्वेश्चन है। 103 देख लेना, मैं नहीं करवा रहा हूँ। 104 ये भी देख लें, इलस्ट्रेशन नंबर 2 है। यहाँ कुछ बच्चों का सर डीडी परचेस तो आपने करवाया नहीं भाई, डीडी परचेस मतलब लॉन्ग पोजीशन। 105।
देखिए 105, 105 में नोस्ट्रो है कि लोरो है कि ये सब अकाउंट छोड़ देना, सिंपल है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकता है इसलिए करवा रहा हूँ इसमें। बोल रहा ABN AMRO bank Amsterdam wants to purchase, भाई कोई बैंक है और उसका इंडिया में अकाउंट होगा और उसको रुपया खरीद के यहाँ जमा करना, मतलब सर इनको रुपया खरीदना मुद्दे की बात ही है, और बदले में इनके पास क्या है, डॉलर, डॉलर दे के रुपया खरीदना, और इंटर बैंक रेट दिया हुआ है, तो दूसरी बैंक और रेट कौन सा दिया है, रुपीस पर डॉलर। तो बताओ कोई इंडियन बैंक इस बैंक को क्या कर रही है सर, रुपया बेच रही है, मतलब, मतलब डॉलर का रेट दिया, डॉलर खरीद रही है, तो बताओ कितना रुपया लगेगा, तो निकाल लिया सीधा सीधा और इतना रुपया, इतना डॉलर लगेगा, बस बात खत्म। 15 मिलियन रुपया खरीदने के लिए कितना डॉलर लगेगा इस बैंक को, तो भाई 15 मिलियन रुपया खरीदना है और इस रेट से तो इतना रुपया लगेगा, that's it, इतना डॉलर लगेगा। टी वाई की 2 है आपकी क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 106 को भी देख ले क्या, एक्स वाई जेड, ध्यान से समझना सर, एक्स वाई जेड कोई बैंक, इसको भाई 25 मिलियन रुपया खरीदना है और बदले में क्या है इसके पास, पाउंड, 25 रेट दिया, ये क्रेडिटेड टू लोरो अकाउंट वगैरह के चक्कर में मत पड़ना, कंफ्यूजन। अब रेट देख लो, वो बोल रहा है कितना पाउंड लगेगा, रेट दिया रुपीस पर डॉलर और डॉलर पर पाउंड। सामने वाले के पास क्या है, पाउंड। पाउंड से पहले वो क्या खरीदेगा सर, पाउंड से पहले वो डॉलर खरीदेगा, ये, ये वाला रेट। सामने वाले के पास पाउंड है, पहले वो डॉलर खरीदेगा, मतलब बैंक पाउंड बेचेगी और फिर बैंक पाउंड बेचेगी, फिर बैंक डॉलर खरीदेगी, पाउंड खरीदेगी बदले में डॉलर देगी। सर पाउंड के रेट बैंक पाउंड खरीदेगी और फिर डॉलर खरीदेगी, सीधा तो है यार। क्रॉस रेट से निकाल लिया तो 93.6392 आ गया और उसको आपने डिवाइड कर दिया तो आंसर ये इतना पाउंड लगेगा। मेरे ख्याल से बच्चों वाला क्वेश्चन, ठीक है, ओके सर, बात खत्म। अब कॉन्सेप्ट सारे ही खत्म हो चुके हैं थोड़े थोड़े, अब क्वेश्चंस बचे हुए, तो करीब करीब एक घंटा क्वेश्चन में, एक घंटे एक सवा घंटा क्वेश्चन में जाएगा, याद रखना। अब इसके बाद यूनिक क्वेश्चन है और प्लीज कर लेना, पता नहीं इंस्टीट्यूट वही क्वेश्चन डाल रहे हैं जो यूनिक।
चलो क्वेश्चन ले कैसा। तो इसमें क्या है, कोई एक पर्सन है जिसका नाम है सन लिमिटेड। अच्छा क्वेश्चन है, और टी वाई के फोर्टी टू मतलब आई सी ए। तो जो सन लिमिटेड है ना भाई, उसको जो पेमेंट करना है वो पेमेंट करना है येन थर्टी फोर हंड्रेड आज पेमेंट करना। अब आज पेमेंट करना तो इसके पास पैसा कहाँ से आएगा? सारा क्वेश्चन पढ़ा हुआ आपको याद हो जाएगा, बाकी पढ़ लेना। इंपोर्ट कर रहे तो बोले पैसा जो है या तो आप इंडियन बैंक से उधार लीजिए, अठारह percent per annum quarterly compounded लिखा, इट मीन्स सर, या तो फिर आप वही की एक बैंक है, ब्रांच है, ओसाका ब्रांच जापान की, वहाँ से येन उधार ले लीजिए। और सर येन उधार मिल जाएगा क्या? हाँ, कोई ना कोई अगर हमारे यहाँ की बैंक गारंटी देगा तो पक्का हमें येन उधार मिल जाएगा। और हमारे यहाँ की बैंक वन परसेंट कमीशन ले, टू परसेंट पर एनम है तो वन परसेंट। क्वेश्चन क्या है एक्चुअली? क्वेश्चन है करेंसी ऑफ बोरिंग, यहाँ से उधार ले कि यहाँ से उधार, सिंपल है। और ये एक्सचेंज रेट दिया, तो सबसे पहले सर यहाँ से उधार ले लेते हैं इंडियन बैंक से। अगर हम इंडियन बैंक से उधार लेते हैं तो येन थर्टी फोर हंड्रेड आज पेमेंट करना पड़ेगा, तो उस हिसाब से हमको आज कितना रुपए लगेगा, एक हज़ार लाख। और एक हज़ार लाख का विथ इंटरेस्ट क्वार्टरली कंपाउंडेड लिखा है, तो टोटल मिलाकर one zero nine two point zero two five lakhs जाएगा। कब जाएगा ये? छः महीने में। दूसरा, अगर हम जापान से उधार लेते तो वहाँ से तो ये नहीं उधार लेना पड़ेगा, दो परसेंट पर एनम छः महीने के लिए, तो टोटल छः महीने बाद हमको इतना येन का पेमेंट करना पड़ेगा। और फॉरवर्ड रेट से खरीदेंगे हम लोग तो टोटल कैश आउटफ्लो इतना जा रहा है विथ इंटरेस्ट। पर कमीशन भी तो है, तो कमीशन किस पे होगा? तो कमीशन जो कैलकुलेट होगा वो लोन अमाउंट पे होगा, और लोन अमाउंट कितना है? थर्टी फोर हंड्रेड, तो येन थर्टी फोर लैक्स। कमीशन कब देना पड़ेगा? कमीशन स्पॉट रेट पे कन्वर्ट होगा तो सर रुपया में कमीशन आपको दस लाख रुपए लगेगा। जो दस लाख रुपया लगेगा, दस लाख रुपए वो तो आज लगेगा ना। ये पैसा कब का है सर? ये है छह महीने बाद का। ये पैसा कब का? ये भी छह महीने बाद का है। तो इसको आज, इसका भी तो आपको फ्यूचर वैल्यू लेना पड़ेगा। और हम ये मान के चलते हैं कि हम ये जो कमीशन का पैसा है वो इंडिया से उधार लेंगे, जो कि है क्वार्टरली कंपाउंडेड। इसमें कैश आउटफ्लो आ रहा one double zero six point two. तो हमारे लिए ये अच्छा है कि इसमें जो प्रॉब्लम आएगी इस क्वेश्चन में वो किसमें आ सकती है? कमीशन में आ सकती है और कुछ नहीं। अच्छा क्वेश्चन, एक्चुअली क्या क्वेश्चन था? करेंसी ऑफ बोरिंग, इंडिया से उधार ले कि तो सर क्वेश्चन नंबर 108 मत करना। ओके सर 113 बहुत अच्छा क्वेश्चन है, 113 करना पड़ेगा। क्या हमारे मॉड्यूल का क्वेश्चन है? यस, टी वाई के फोर, टी वाई के फोर। लिखा युवा बैंक, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन हैं भाई। बोले युवा बैंक लंदन ऑफिसर, हमारा बैंक है लंदन में पाउंड चलता है, तो हमारा बैंक का जो ऑफिस है वो लंदन ऑफिस, जहाँ हमारे पास एक्सिस में डॉलर अवेलेबल है, डॉलर फाइव लाख और तीन महीने के लिए, मतलब किसी का डॉलर रखा होगा सर, हाँ तीन महीने के लिए डॉलर अवेलेबल है, नो डाउट कि उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी है, और उसका अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है चार परसेंट पर एनम और तीन महीने के लिए वन परसेंट। तो टोटल अगर मुझे सामने वाले पार्टी को पेमेंट करना है तो इसका कॉस्ट है वन परसेंट, तो मुझे पाँच लाख पाँच हज़ार डॉलर का पेमेंट करना पड़ेगा तीन महीने बाद। पर तीन महीने के लिए ये डॉलर्स अभी हमारे पास अवेलेबल है, क्या इसका कुछ किया जा सकता है? इसको हम सर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, करेंसी ऑफ इन्वेस्ट। तो बताओ इन्वेस्टमेंट यूके में करना है कि न्यूयॉर्क में करना है कि फ्रैंकफर्ट में, जहाँ यूरो चलता है। यूके में करोगे तो पाँच परसेंट इंटरेस्ट है, यूएस में करोगे तो आठ परसेंट है, और फ्रैंकफर्ट में करोगे तो थ्री परसेंट है। ये सब लिखा हुआ, यहाँ तो कोई दिक्कत है क्या? पर सर यूके में ही करोगे क्योंकि आपके पास डॉलर है, पर यूके में तो पाउंड चलता है, तो पहले इसको हमको पाउंड में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यस, और रेट दिया है, शब्द लिखा लंदन ऑन न्यूयॉर्क, सर इसका मतलब, इसका मतलब जो भी हो, पर हमको मालूम है कि ये जो न्यूयॉर्क में क्या चलता है डॉलर, और यहाँ चलता है पाउंड, तो न्यूयॉर्क में डॉलर चलता है तो ये तो डॉलर ज़्यादा ही होना, तो डॉलर पर पाउंड है, ऐसा इस हिसाब से मैंने। ओके, तो जिस हिसाब से ये अनुमान लगाया उस हिसाब से ये वाला भी मैंने लगा लिया हो। ठीक, अब सुनो ध्यान से, ध्यान से सुनना सर, क्या करना है, पाउंड को कन्वर्ट किस में करना है, डॉलर में, नहीं डॉलर को किसमें, पाउंड में। रेट किसका दिया, पाउंड का। सर बैंक पाउंड बेचेगा आज one point five three nine zero, तो सॉल्यूशन देख ले, one point five three nine zero, ठीक है, रेट तो पहचान लोगे आप। तो सर इतना पाउंड आया, इस पाउंड को इन्वेस्ट किया पाँच परसेंट तीन महीने, तो सर इतना पाउंड मिल गया हमको, ठीक है। अब बस एक बात ये समझो कि आप यूके के रहने वाले, तो यूके में तो पाउंड ही चलता है, और हमें जो गेन निकालना है क्वेश्चन में देखो तो जो गेन निकालना है ना वो पाउंड में ही निकालना है, यहाँ तक ठीक है।
तो अब इस क्वेश्चन में ऐसा है कि इतना पाउंड मिल गया, बट सामने वाले को तो पाँच लाख पाँच हजार बोले, सिर्फ पाँच लाख पाँच हजार डॉलर्स खरीद लीजिए, बस बात खत्म। तो अब हम क्या करेंगे, हम पाँच लाख पाँच हजार डॉलर खरीदेंगे, उसको खरीदने के लिए कितने पाउंड्स लगेंगे, कब, तीन महीने बाद। तो तीन महीने बाद बैंक क्या करेगा, पाउंड खरीदेगा, तो one point five three eight five zero और एटी, बस यहाँ रेट का खेल है और कुछ नहीं। बैंक पाउंड खरीदेगा, मैंने रेट लिया होगा one point five three zero point double zero eight zero, तो उस हिसाब से इतना पाउंड खर्च हो जाएगा, किस लिए, पाँच लाख डॉलर खरीदने। और जो बच गया वो हमारा गेन है, और गेन आ गया वन डबल सिक्स। तो दूसरा क्या कर सकते हैं, दूसरा यूएस, यूएस में तो डॉलर ही चलता है, तो ठीक है भाई, यूएस में इन्वेस्ट करोगे आठ परसेंट के हिसाब से तो पाँच लाख दस हजार डॉलर मिलेगा, और रिपेमेंट कर देंगे इसी में से पाँच लाख पाँच हजार डॉलर, तो हमारे पास कितना बच गया सर, पाँच हजार डॉलर बच गया। उसका क्या करोगे, सॉरी पाँच हजार डॉलर बचा, उसका करोगे क्या सर, उसको हम बेच देंगे, मतलब बैंक डॉलर खरीदेगा। रेट किसका दिया, पाउंड का, मतलब सर बैंक पाउंड बेचेगा, मतलब one point five three nine zero plus point double zero eight five, इतना। तीसरा कहाँ इन्वेस्ट करें सर, यूरो में, फ्रैंकफर्ट। फ्रैंकफर्ट में इन्वेस्ट करोगे तो पहले डायरेक्ट रेट नहीं दिया है, तो पहले डॉलर को कन्वर्ट करेंगे पाउंड में, ये पाउंड आ गया आज स्पॉट रेट पे, और फिर पाउंड को कन्वर्ट किसमें करेंगे, यूरो में। चेक करो यूरो का रेट दिया होगा। बैंक पहले हमने क्या किया सर, सबसे पहले आपने डॉलर को पाउंड में, अब बैंक पाउंड खरीदेगा, खरीदेगा तो one point eight two six zero होना चाहिए, हाँ सिक्स जीरो तो लिया। ये यूरो आ गया, यूरो को इन्वेस्ट किया तो ये यूरो आ गया। अब यूरो से किसमें कन्वर्ट करोगे वापस, पाउंड में, ठीक है सर, ये देख लेना यार रेट सर, ये आ गया पाउंड, ये पाउंड आ गया, और इसमें से पाँच लाख पाँच हजार के लिए कितना पाउंड लगेगा वो तो पहले ही कैलकुलेट कर चुके, तो टू जीरो टू टू का गेन है, ठीक है। तो न्यूयॉर्क इज बेस्ट, अच्छा क्वेश्चन है ये, प्लीज इसको करोगे। वन वन फोर सेम क्वेश्चन है ये सर, छोड़ देते हैं। वन वन फाइव भी सेम क्वेश्चन है सर। One one six, one one six swap वाला क्वेश्चन, स्वैप का मैं समझा देता हूँ, हल्का सा याद दिला दूँगा, अब मैं बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगा सकता इस पर, ज़्यादातर क्वेश्चन मैं याद दिलाने वाला काम करूँ। हाँ सर, बाकी कर तो आप लोग यार, याद दिलाओ सर, याद दिलाओ। <clears throat> ऐसा है, कि यूके <clears throat> में पाउंड सेवेंटी फाइव थाउजेंड अवेलेबल है सरप्लस, और एक <clears throat> इन्हीं का एम्स्टर्डम एक ब्रांच होगी जहाँ यूरो अवेलेबल है, और स्विट्जरलैंड में सी एच एफ अवेलेबल है। सबके पास सरप्लस रखा हुआ, खूब जबरदस्त। एक ये हो सकता है कि सब अपना अपना इन्वेस्ट करें। यूके के पास पाउंड अवेलेबल है तो वो पाउंड में इन्वेस्ट करे और जीरो टू एक लाख पे एक परसेंट इंटरेस्ट मिले। दूसरा, अमस्टरडम के पास यूरो अवेलेबल है सात लाख पच्चीस हजार, वो इसके इसके बीच में आता तो दो परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा। और स्विट्जरलैंड में, स्विट्जरलैंड, स्विट्जरलैंड में ये अवेलेबल है nine nine eight zero seven seven, उस पर मिलेगा पॉइंट फाइव परसेंट। एक तो ये तरीका सब अपना अपना लगा है, विदाउट स्वैपिंग बोलते हैं। और फिर देखें कि लास्ट में सर हेड ऑफिस कहाँ का, हेड ऑफिस पाउंड का है ना, यस यूके का है, तो फिर उसको लास्ट में हम पाउंड में कन्वर्ट करें और देखें कि टोटल पाउंड कितना हो गया विद इंटरेस्ट। दूसरा, क्यों ना इनको आज ही पाउंड्स में कन्वर्ट कर ले और जो भी टोटल है उसको हम इन्वेस्ट कर देते हैं पाउंड्स में ही, तो क्योंकि रेट ऑफ इंटरेस्ट ज्यादा मिल जाएगा शायद, ये दिख रहा है। तो दो ऑप्शन है, स्वैप करे या विदाउट स्वैप। तो पहला, इन्होंने अपना अपना इन्वेस्ट किया तो टोटल ये आ गया, इसको तो कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं, और इसको कन्वर्ट किया तो ये आ गया। अब मैं बहुत फास्ट करवा रहा हूँ, इसलिए करवा रहा हूँ कि अब नहीं है टाइम। तो टोटल कैश अवेलेबल ये है, yes one zero one zero two five five point eight zero, इसमें पाउंड्स में। दूसरा तरीका क्या है, सबको एक साथ लेकर आ जाओ, सबको एक साथ लेके आ गए, इसको स्पॉट से कन्वर्ट कर दिया, इसको स्पॉट से, इतना पाउंड अवेलेबल हो गया, क्योंकि पाउंड ज्यादा हो गया तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ज्यादा आएगा, उस हिसाब से ये अच्छा। तो पूछा है कि बताओ विदाउट स्वैपिंग की स्वैपिंग, स्वैपिंग से इतना आ रहा, विदाउट स्वैपिंग से इतना आ रहा, तो एडवांटेज फ्रॉम स्वैपिंग दिख रहा है। <clears throat> ठीक है सर, हो जाएगा ये क्वेश्चन। सेम क्वेश्चन वन वन एट है तो हम नहीं कर रहे हैं। अच्छा पूछा था मिनिमम इंटरेस्ट। क्वेश्चन नंबर 170 मैंने होमवर्क दिया, मतलब ऐसे ही कोई क्वेश्चन मैंने आगे करवाया होगा और ये करवाया क्वेश्चन नंबर वन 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 nine. है क्या इस क्वेश्चन में? क्या कुछ नहीं है। आपके पास 400 बिलियन रुपया है, उसमें से आधा आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो, 200 बिलियन इन्वेस्टमेंट जापान में भी कर सकते हैं, यूएस में भी। अगर जापान में करोगे तो आपको इंडेक्स फंड में, सर इन्वेस्टमेंट जापान में तो येन चलता है, तो आप येन में कन्वर्ट कर दीजिए, रुपया दिया है, रुपया का ही रेट दिया है। अगर आप येन में कन्वर्ट करोगे तो दो सौ इंटू वन पॉइंट फाइव एट, तो सर आपका इन्वेस्टमेंट हुआ 316 बिलियन।
बदले में सर हमको ये, ये तीन सौ बिलियन, सोलह बिलियन क्या चीज़ है? गेन है सर, गेन, ठीक है। बदले में हमको क्या मिलेगा? पच्चीस डिविडेंड मिलेगा, eleven point nine two seven six ये मिलेगा, ठीक है। ये दोनों चीज़ तो मिलेगी ही मिलेगी, और साथ में जो इन्वेस्टमेंट की वैल्यू है वो डेप्रिशिएट होके मिलेगी दो परसेंट। इन सबको ऐड कर दो, इन सबको ऐड कर दो, तो ये आ गया सर थ्री फोर्टी सिक्स जो भी आया होगा, ठीक है। तो उसके हिसाब से देखेंगे कि कितना गेन हो रहा है। इसको कन्वर्ट करेंगे वापस, किसमें कन्वर्ट करेंगे? रुपया में, और देखेंगे कि कितना गेन। एक ये, ये करवाया था मैंने आप लोगों को, बाकी देख लेना। दूसरा क्या है? दूसरा है कि हम यहाँ ट्रेजरी बॉन्ड में लगाए, तो ट्रेजरी बॉन्ड में हमने लगाया, बॉन्ड में इन्वेस्ट किया, तो बदले में हमको क्या मिलेगा? इंटरेस्ट मिलेगा। फिर देखेंगे कि कितना है। तो ये मेरे ख्याल से होमवर्क दे दिया था, कर लोगे, एग्जाम में आया भी था, ये आया था फोर बी। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर और इकोनॉमिक एक्सपोजर सर क्या होता है? तो एक कॉन्सेप्ट था ट्रांजैक्शन एक्सपोजर और इकोनॉमिक। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर क्या होता था? ट्रांजैक्शन एक्सपोजर मतलब ट्रांजैक्शन करने की वजह से। इकोनॉमिक एक्सपोजर क्या होता? ये वाला पर्सन भले ही हमें, जो मैं इंडिया का रहने वाला हूँ, ये वाला पर्सन भले ही हमें रुपया में पेमेंट कर, ठीक है, तो इसको तो कोई डर, अगर ये हमें, ये हमें, मैं कहता हूँ इससे मैं रुपया में पेमेंट लेता हूँ तो मुझे मेरा तो टेंशन खत्म ना यार, मैंने इनवॉइसिंग किसमें किया? रुपया में, तो भी कोई डर है क्या? हाँ, क्योंकि यार रेट के चेंज होने से, या पहले साठ था अब अस्सी हो गया, रेट के चेंज, चेंज होने से हो सकता है कि जो चीज मैं इसको एक्सपोर्ट कर रहा हूँ वो चीजें महँगी हो इसके लिए, और ये इसकी वजह से यहाँ डिमांड कम कर दे, बोले नहीं चाहिए यार महँगी मिल रही है मुझको, ये भी तो है, भले ही वो रुपया मैं पेमेंट कर रहा, अगर उसको दिक्कत है तो मुझको भी तो दिक्कत हो जाएगी, उसकी वजह से वो मेरा कस्टमर है। यही सारी चीजें हैं। तो बहुत बड़ा क्वेश्चन था और हमारे बुक में भी है टी वाई के फिफ्टी, तो डिस्कस कर ले क्या। तो लिखा है सर, अब जो क्वेश्चन है वो टी वाई के जो मॉड्यूल में है वो क्वेश्चन मैं कवर करवा देता हूँ, एक्स्ट्रा नहीं करवाता, ज़्यादा अच्छा है। सर ओमेगा इलेक्ट्रॉनिक है, एक्सपोर्ट किया, सीधी सी बात करो, इन्होंने एक्सपोर्ट किया चौबीस सौ यूनिट्स, यूरो आने वाला है जर्मनी से, मतलब सर बारह लाख यूरो आने वाला है। कब आने वाला है? छह महीने में। सर जाने वाला है, मतलब इंपोर्ट भी तो किया होगा, आठ सौ सिंगापुर डॉलर चौबीस सौ यूनिट्स है, तो सर सिंगापुर डॉलर उन्नीस लाख बीस हजार जाने वाला है। ये कब आने वाला है? तीन महीने में, छह महीने में।
और ये कब जाने वाला है? छः महीने में। तो एक हज़ार है, एक हज़ार तो सर छः महीने का रेट, तो बस वही तो देखना है कि अभी रेट क्या है और छः महीने बाद रेट क्या हो। जो आने वाला है उस यूरो को बैंक खरीदेगा और जो जाने वाला है उसको हम खरीदेंगे, बैंक बेचेगा। तो ये देखना है कि इस रेट से और इस रेट से अंतर जो आएगा वो क्या आएगा, उसको कहेंगे ट्रांजैक्शन। आईसीएआई ने क्या किया, उन्होंने कुछ नहीं किया, उन्होंने प्रॉफिट निकाला है करंट एक्सचेंज रेट के हिसाब से और इसके हिसाब से, और बोला कि ट्रांजैक्शन एक्सपोजर, तो पहले नंबर पे वही मांगा है, ट्रांजैक्शन एक्सपोजर बताइए। ट्रांजैक्शन एक्सपोजर निकाला मैंने, ये transaction exposure current exchange rate के हिसाब से और सिक्स मंथ वाले के रेट के हिसाब से, तो ये आ गया मेरा ट्रांजैक्शन। इन दोनों के बीच का डिफरेंस, तो ये आ गया तीन लाख साठ हजार। सर आपने अल्टरनेटिव भी बताए थे, बताया, ठीक है। तो मेरे ख्याल से इस पॉइंट में देखिए ट्रांजैक्शन। दूसरा, based on the above additional information, gain और loss due to transaction and operating exposure, मतलब इकोनॉमिक एक्सपोजर कहाँ है। अगर जो एक कॉन्ट्रैक्टेड प्राइस है उसको पच्चीस हजार कर दिया है, it means जो इनवॉइसिंग हो रही है वो किस में हो रही है सर, जो इनवॉइसिंग हो रही है वो हो रही है रुपीस में। अब बोले एक यूनिट चौबीस सौ यूनिट, ये सब छोड़ दो, पच्चीस हजार रुपया मिलेगा, चौबीस सौ यूनिट पे पच्चीस हजार रुपया मिलेगा। और साथ में उन्होंने कहा कि current exchange rate, current exchange rate का मतलब समझ रहे हो ना, ये जो रेट है ये, ये ना होकर वो चेंज हो गया, ऐसा लिखा। तो करंट एक्सचेंज रेट अगर चेंज हो गया और चेंज होके ये हो गया, और प्राइस इलास्टिसिटी डिमांड 1.5 दिया है, तो बताइए कि क्या होगा इसकी वजह से ट्रांजैक्शन एक्सपोजर और इकोनॉमिक एक्सपोजर। क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में नहीं जाना चाहता, मैं आपसे चर्चा कर चुका हूँ कि आईसीएआई ने इस क्वेश्चन में पर क्या गलती की उस पर मैं नहीं जा रहा। सबसे पहला काम क्या है, प्रॉफिट और loss due to transaction exposure. हम अभी price elasticity, elasticity of demand को भूल जा रहे हैं। हम कह रहे हैं कि यार उसको छोड़ो, वो इकोनॉमिक एक्सपोजर में देखिए। हमने कहा सेल्स करोगे तो अभी पच्चीस हजार इंटू चौबीस सौ इतना आ रहा है, पच्चीस हजार इंटू चौबीस सौ, क्योंकि सेलिंग प्राइस क्या हो गया एक यूनिट का पच्चीस हजार, और इंपोर्ट कॉस्ट उन्नीस लाख बीस हजार और सत्ताईस रुपए पंद्रह पैसे। सर सत्ताईस रुपए पंद्रह पैसे कौन सा, वो अभी वाला रेट, करंट एक्सचेंज रेट, वो वाला भूल जाइए, ये वाला हो गया बोल रहा, और सत्ताईस रुपए पचहत्तर पैसे, ये तो छह महीने बाद वाला। और फिक्स कॉस्ट मालूम है तो ये अठारह लाख बहत्तर हजार और सात लाख बीस हजार, तो ये आ गया ग्यारह लाख बावन हजार loss due to transaction exposure. It means बस आपने यहाँ चेंज करके यहाँ कितना कर दिया, ट्वेंटी फाइव। अब बात करते हैं इकोनॉमिक एक्सपोजर। इकोनॉमिक एक्सपोजर में हमको देखना पड़ेगा प्राइस।
मान लो एक यूनिट कितने का, पच्चीस हजार। सामने वाला रुपया खरीद रहा था, बिल्कुल ध्यान से समझना, सामने वाला पर्सन को रुपया खरीदना पड़ रहा था, मतलब सर कितने के हिसाब से, 51.7। बैंक यूरो खरीद रहा था 51 पॉइंट, सामने वाला पर्सन मतलब मैं इसकी बात कर रहा हूँ, उसको रुपया खरीदना पड़ रहा था, रुपया मुझे देना पड़ रहा था, तो उसको रुपया, सर बैंक यूरो खरीद रही थी 51.7, तो पहले रेट था 51.50, तो उस हिसाब से उसको यूनिट कितने का पड़ रहा था, 485। अब रेट हो गया 51.75, तो उस हिसाब से यूनिट कितने का पड़ रहा है, 483। तो क्या प्राइस कम हो गया? यस, कितने परसेंट से, 0.84। और प्राइस इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कितना, 1.5, तो प्राइस के कम होने से डिमांड बढ़ेगा, और कितने परसेंट से, 0.72% से। तो जो पहले 2400 यूनिट्स बेच रहे थे, अब बढ़ाकर हम कितना बेचेंगे, 2417 यूनिट। अब 2417 यूनिट्स के हिसाब से हमने प्रॉफिट निकाला, 2417 के 6 मंथ रेट पे हमने प्रॉफिट निकाला और ये आ गया 7421 डबल, ठीक। तो बस पहले का और अभी का उसको नाम दे दिया loss due to operating exposure, हालांकि गलत। ये सर कब का प्रॉफिट है, पहले का अठारह लाख बहत्तर हजार स्पॉट रेट पे, अब ये सात लाख बयालीस, ठीक है सर। मतलब, मतलब बिल्कुल सिंपल है, बस लास्ट में आपको समझना पड़ेगा। ये अठारह लाख बहत्तर हजार लिया था मैंने करंट एक्सचेंज रेट पे, जब पच्चीस हजार मैंने प्राइस किया। सर इसको तो बिल्कुल डिटेल में ही देखना पड़ेगा तभी होगा। ये वाला 120 छोड़ दीजिए। सर एनडीएफ मार्केट का क्वेश्चन, एनडीएफ मार्केट चलो बात ही कर लेते हैं। NDF non deliverable forward contract. Actually ना यार इंडिया में जो मार्केट है ये आउट ऑफ इंडिया, मतलब यार कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ऐसी करेंसी है जो इजीली ट्रेड नहीं होती, जिसके फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट अवेलेबल नहीं होते, ऐसी करेंसी पर बैटिंग की जा सकती है, ऑनशोर नहीं ऑफशोर मार्केट। और ये कभी भी सेटल किस में होता है, डॉलर में होता है। बाकी कहानी में आपको अच्छे से इस पे क्वेश्चन आया था, और क्वेश्चन में क्या था, क्वेश्चन में हमने इंपोर्ट किया था, और इंपोर्ट क्या किया था, S K W. S K W हमको लग रहा था, ठीक है सर, <clears throat> south Korea, तो साउथ कोरिया में से हमने इंपोर्ट किया तो हमको एस के डब्ल्यू ग्यारह सौ नब्बे मिलियन की ज़रूरत थी। अभी रेट ये दे रखा है, हमारे पास कौन सी करेंसी है? रुपया। तो सर रुपया से डॉलर और डॉलर से एस के डब्ल्यू। मेरे ख्याल से रेट में तो कोई दिक्कत नहीं होगी। मतलब सर सबसे पहले बैंक डॉलर बेचेगा और फिर बैंक डॉलर खरीद लेगा। यस, इन दोनों के हिसाब से अगर मैं देख रहा हूं कि अभी 1190 मिलियन एस के डब्ल्यू खरीदना है तो अभी मुझे कितना रुपया लगेगा, और अभी मुझे लगेगा लैक्स में बोलूं तो 754.4 लैक्स। इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। बट प्रॉब्लम है कि मुझे अभी पेमेंट नहीं करना है, मुझे जो पेमेंट करना है वो कितने महीने बाद, मुझे एक महीने बाद पेमेंट करना है, और फॉरवर्ड रेट तो अवेलेबल है नहीं है, करे तो क्या, तो हम एनडीएफ मार्केट में गए बैटिंग करने के लिए, इंडिया नहीं इंडिया के बाहर, और हम एनडीएफ मार्केट में बैटिंग करने के लिए तो पहला है कि मत करो, कोई एनडीएफ मार्केट में मत जाइए, जो होगा देखा जाएगा। तो हम देख रहे हैं कि एक महीने बाद रेट क्या हो गया, और एक महीने बाद रेट हो गया ये, एक महीने बाद इसके हिसाब से हमने कन्वर्ट किया 75.75 और 1188, इसके हिसाब से टोटल हमारा कॉस्ट पड़ रहा है 759.22 लैक्स। तो भाई अगर आज के हिसाब से देखो तो 754 और 759, मतलब यार एक्स्ट्रा लॉस कितना हो रहा है, 4.76 का लॉस हो रहा है एक महीने, अगर हम कुछ नहीं करते। सर अगर हम एनडीएफ मार्केट में जाते हैं, एनडीएफ मार्केट के विषय में बताया है क्वेश्चन, आप चाहो तो शर्त लगा सकते हो non deliverable forward contract NDF market, और आप शर्त लगा सकते हो, और शर्त लगा सकते हो आप 1190, 1190.5, और शर्त लगा सकते हो एस के डब्ल्यू पर डॉलर। अब दिक्कत है आपको लॉन्ग पोजीशन लेना, शॉर्ट पोजीशन बाई करना किस सर एस के डब्ल्यू देना है, उसके बढ़ने का डर, डॉलर के गिरने का डर, मतलब सर शॉर्ट पोजीशन, मतलब सर हम सेल करेंगे, मतलब सर बैंक बाय करेगा, मतलब 1190 पे डील फाइनल हुई, 1190 पे मैं शर्त लगा रहा हूँ। ओके, तो कहाँ गया एस के डब्ल्यू पेबल है, ठीक है, तो एस के डब्ल्यू के बढ़ने का डर, पर रेट किसका दिया है, डॉलर का, हमने शॉर्ट पोजीशन लिया है और वो कितने पे लिया है, 1190। उसका मतलब आपने कितने मिलियन डिवाइड किया तो 10 मिलियन डॉलर पे शर्त लगाया, 10 लाख डॉलर पे शर्त लगा। अब बोल रहा मैच्योरिटी को एस के डब्ल्यू ग्यारह सौ पचासी हो गया, ये पढ़ लेना क्वेश्चन है, मैच्योरिटी को एस के डब्ल्यू ग्यारह सौ पचासी हो गया और आपने तो शॉर्ट पोजीशन लिया था, तो सर हमारा गेन या लॉस निकाल, गेन या लॉस जो आया वो किस में आया, एस के डब्ल्यू में।
सर ये तो फ्यूचर जैसा ही है। हाँ बस एक दिक्कत दिक्कत ये है कि फ्यूचर में जो स्पॉट रेट होता है ना, हम स्टॉक एक्सचेंज के रेट से कन्वर्ट नहीं करते, जो भी गेन और लॉस होता था उसको हम इसमें कन्वर्ट कराते थे सर, जो कैश मार्केट, जो बैंक का जो रेट होता था ना उस पर कन्वर्ट कराते थे करेंसी फ्यूचर। इसमें ऐसा नहीं होगा, इसमें जो सेटलमेंट होगा वो एसकेडब्ल्यू में कभी नहीं होगा, हमेशा डॉलर में ही सेटल होगा। और सर रेट कौन सा रहेगा, रेट हमारे यहाँ का रेट नहीं चलेगा, जो डॉलर में कन्वर्ट होगा ना वो वहीं के स्टॉक एक्सचेंज का रेट चलेगा। बच्चों का इस पे डाउट आया सर ग्यारह सौ पचासी क्यों ले रहे हैं, मैं फिर से बोल रहा हूँ क्योंकि कभी भी एनडीएफ मार्केट डॉलर में सेटल्ड होता है, इसी वजह, इसलिए रेट हमें वही ले, उस पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं, इसलिए रेट वो वाला। तो इतना डॉलर हमें मिलेगा। अब हमें वन मंथ में ये लगेगा ही लगेगा और इधर से हमको डॉलर मिल जाएगा, ओके। और डॉलर 75.50 के समझे हमने बेच दिया, ये पैसा लगेगा, ये गया तो नेट आ गया। देख के जाना भाई, अच्छा क्वेश्चन है, आ सकता है। सर ये भी क्वेश्चन करना पड़ेगा कि हाँ भाई हाँ, एफ एक्स स्वैप थोड़ा फास्ट हो रहा है पर मैं मजबूर और लंबा खींचा नहीं जा सकता। सर राम थोड़ी बहुत आप भी मेहनत कर लेना है। सर ये एफ एक्स स्वैप क्या कुछ नहीं ना ध्यान से। राम ने ना, राम को अभी देना है डॉलर, तो सर इस बैंक से खरीदेगा पक्का। और राम को मालूम किसी प्रोजेक्ट में लगा रहा है यूएस में, और राम को एक लाख बीस हजार डॉलर आने वाला भी है एक साल में, तो बैंक से वो फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट भी करेगा एक लाख बीस हजार का, एक लाख बीस हजार का। अब सुनो सुनो सुनो, राम बोलता सुनो ना बैंक, फॉरवर्ड रेट क्या बोले eighty one point seven five. Ram बोलता सुनो बैंक, देखो यार मैं इतना ट्रांजेक्शन करता हूँ, मैं आपसे खरीद भी रहा हूँ, मैं आपको बेच भी रहा हूँ, तो कुछ कंसेशन मिलना चाहिए ना मुझे भी रेट में यार, सिंपल सी बात है, आप सभी के लिए वो लगा रहा है। तो बोले ठीक है हम आपको कंसेशन देंगे, हम आ, आप जब डॉलर बेचोगे ना तो हम आपको अच्छा वाला रेट देंगे, हम इस पे नहीं बात नहीं करेंगे 82 पे, बट जो स्वैप होगा वो सेम अमाउंट में होगा, मतलब one lakh one lakh twenty thousand ना बोले ऐसे नहीं चलेगा, ट्वेंटी थाउजेंड के लिए आप फॉरवर्ड कवर कर लेना, जो एक लाख है जो मैच हो रहा है उसके लिए हम स्वैप कर सकते हैं, बाय स्पॉट सेल फॉरवर्ड। और किस रेट पे बात हो गई 82, देने वाला रेट 82 होगा। अगर हम स्वैप में जाते हैं, राम स्वैप में जाता है तो क्या होगा, मैं स्वैप कर रहा हूं और स्वैप में फायदा क्या दिख रहा है कि आपको सही रेट मिल जाता है बैंक से बार्गेनिंग करने। तो सर बैंक ने ख-, राम ने खरीदा 80 के हिसाब से, राम ने बेचा एक लाख एटी टू के हिसाब से, और रिमेनिंग पोर्शन कितना बचा, इसका तो स्वैप हो गया एक लाख का, सर रिमेनिंग बचा हमारा बीस हजार, बीस हजार into eighty one point seven five से मल्टीप्लाई कर दिया तो।
सर अगर राम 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 स्वैप में नहीं जाता तो भाई पूरा एक लाख बीस हजार उसको eighty one point seven five के हिसाब से खरीदना। इंपॉर्टेंट है कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। मैं कहना चाहता हूँ कि जब आप खरीद भी रहे हो डॉलर और फ्यूचर में बेचोगे भी तो स्वैप कर लेते ना यार, कि आज स्पॉट पे खरीदोगे बाद में तो उससे आपको बेटर रेट मिल जाता। इसी पे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 121 और टी वाई के वन, टी वाई के कौन सा, टी वाई के फिफ्टी। देखिए जी एक बार इसमें हो क्या रहा है, कहानी तो आप पढ़ दोगे। बोले सर ये यूएस का है ड्रिल डिप, वो इंडिया में किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाना चाहता है 500 करोड़, और इंडिया वालों ने कहा कि आप 740 करोड़ हम आपको वापस भी कर देंगे एक साल बाद। तो वो पक्का बैंक जाएगा, बैंक इधर बना लो, और उससे कहेगा कि प्लीज़ 500 करोड़ मुझे दे दो और मैं आपको 500 करोड़ दे दूंगा। 500 करोड़ खरीदने बेचने का कॉन्ट्रैक्ट कर लेगा और बच्चा कितना 240 करोड़ के लिए फॉरवर्ड कवर करेगा। तो लिखा कि स्वैप में कैसे एंटर करोगे, लिखा drill dip will enter into buy sell swap, buy करोगे सेल कर दो, in which drill dip buy 500 crore and sell 500 crore. इतनी स्पीड से मुझे पढ़ाना पड़ रहा है, ऐसे मैं पढ़ाता नहीं हूँ, पर दिक्कत क्या है, रेट कौन सा, सब स्पॉट रेट और फॉरवर्ड रेट अलग अलग होना चाहिए। यस, पर इन्होंने कहा assume that Indian government offer a swap spot rate which is dollar fifty in one year. मतलब क्या कहना चाहता है वो, ये कहना चाहता है भाई स्पॉट रेट भी 50 और वन ईयर में भी 50, तो बात 50 पे हो गई। और फॉरवर्ड रेट कितना दिया है 50। तो पहले नंबर पे ये बोला कि आप स्वैप डिजाइन कीजिए, तो स्वैप तो हमको मालूम है, स्वैप हमने डिजाइन कर दिया। अब बात करते हैं स्वैप में करोगे तो सर 500 करोड़ बाई करोगे, 10 करोड़ जाएगा, 10 करोड़ आ जाएगा, बचे हुए के लिए हमने फॉरवर्ड कवर कर लिया, और इसके लिए जो 10 करोड़ लग रहा है वो हमने ब्याज से उठाया होगा ड्रिल डिप ने, और कितने परसेंट के हिसाब से 8%, इतना प्रॉफिट हो। और सर अगर हम कुछ नहीं करते तो भाई ये तो खरीदना पड़ता और पूरे के लिए आपको फॉरवर्ड कवर करना पड़ता। सर अब समझ में आ, ठीक है, हो जाएगा। 128 नहीं करवा रहा हूँ, ही नहीं। 108 ऑलरेडी कर चुका हूँ, डाउट आया था किसी बच्चे का तो मैंने 182 इनवॉइसिंग वाला क्वेश्चन है तो देख लोगे, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन। It means क्या कहना चाहता, क्या ये कहना चाहता, तो 100 लाख रुपया आने वाला है हमारे पास, वो इनवॉइसिंग हम डॉलर में बनाएं या फिर यूरो में बनाए या फिर पाउंड में बनाए, इनवॉइसिंग किसमें? ओके, अगर डॉलर में बनाते हैं और उसको इन्वेस्ट करते हैं, सपोज हमने डॉलर में बनाया और जो आने वाला हमने डॉलर में बना दिया 67.10 के हिसाब से, तो इतना डॉलर में हमने कहा भाई इतना डॉलर दे देना, और 3 महीने बाद डॉलर अप्रिशिएट हो गया, तो जो डॉलर आएगा उसको हम इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो टोटल मिलाकर रुपया इतना आएगा। तो ठीक है, ऐसे यूरो में बनवाते हैं तो कितना आएगा, ऐसे पाउंड में बनाते हैं तो कितना आएगा। इनवॉइसिंग का क्वेश्चन, डॉलर में बनाते डॉलर अप्रिशिएट हो रहा, मतलब सर जो ज्यादा अप्रिशिएट हो रहा वो, हाँ वैसा कर लीजिए। ये वाला 123 नहीं करना है, 125 सिंपल क्वेश्चन है, और टी वाई के 4 ठीक है, एक बार 10 मिनट लगेगा। इसमें क्या है भाई, एबीसी ने एक्सपोर्ट किया है गुड्स, एक्सपोर्ट तो आने वाला होगा, आने वाला है कैनेडियन डॉलर 5 लाख, कैनेडियन 5 लाख छह महीने में। अभी रेट दे रखा है पाउंड, पाउंड का रेट दिया है, और इंटरेस्ट रेट यूके और forward rate truly reflect the interest rate differential. बोले जो फॉरवर्ड रेट है ना वो आईआरपी के हिसाब से रहे। चलो फॉरवर्ड रेट हमने बुक कर लिया। ये क्या चीज़ है सर, ये है कैनेडियन डॉलर, तो ऊपर डॉलर का रेट, नीचे तो सर ये फॉरवर्ड रेट निकला, इस रेट पे हमने बुक कर लिया कितना, 5 लाख कैनेडियन डॉलर इस रेट पे बुक किया। अब बोल रहा कि मान लो कि मैच्योरिटी को डॉलर, कैनेडियन डॉलर जो है वो 2% से डिक्लाइन हो गया, रेट किसका दिया है, पाउंड का, पाउंड 2% से बढ़ गया, ऐसा बोलो ये डिक्लाइन हो गया पर पाउंड 2% से बढ़ गया, तो बताइए प्रॉफिट हो रहा कि लॉस। तो 6 महीने बाद पाउंड 2% से बढ़ा तो रेट हो गया ये, और पहले मैंने फॉरवर्ड से डिवाइड कर दिया और फिर इस रेट से डिवाइड किया और देख रहा हूं कि गेन हो रहा कि लॉस हो रहा है। ठीक है, बस इसी तरह से करना है। क्वेश्चन 127 टी वाई के 46। इस क्वेश्चन में भी कुछ है नहीं, जबरदस्ती टाइम पास। ठीक है, इस क्वेश्चन में क्या हुआ है, एक पर्सन है, और फॉरेक्स डीलर है, उन्होंने 10 लाख डॉलर बेचा है और कितने रुपए में बेच दिया है? 1.440 यूरो में बेचा है। 10 लाख डॉलर 1.440 यूरो पर डॉलर हो गए। हालाँकि अजीब सा लग रहा है, पर लग जाने दो। तो कवर तो कर रखा होगा। बोले हाँ, और कहाँ से कवर कर रखा है? बोले स्क्वायर ये पोजीशन दे रखा। बोले कहाँ से? तो ये तो ये तो दिया है, और ये रेट कौन सा दिया है? सर ये दिया है यूरो पर डॉलर, यहाँ से खरीदेंगे। और कब? तीन महीने बाद। तीन महीने बाद क्या स्पॉट दे रखा है? सर यूरो खरीदेंगे। मतलब सर सीधी सी बात है, डॉलर हम यहाँ से खरीदेंगे, यहाँ बेच देंगे। फोर फोर फाइव जीरो जल्दबाजी का मतलब सर क्या कहना चाहता? नहीं कहना चाहता, अगर पढ़ोगे तो आपको सीधी बात समझ में कि देखो इनको हमको क्या देना है, डॉलर बेचना है, हमें दूसरी बैंक से खरीदना पड़ेगा और दूसरी बैंक डॉलर आपको बेचेगी 1.4450। तो बताइए प्रॉफिट हो रहा है कि लॉस हो रहा है? ऐसा हमने कवर डील में कर, तो सर लॉस हो रहा है पाँच हजार का, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। यहाँ तक क्वेश्चन में कोई समस्या नहीं। अब पांच हजार का लॉस हो रहा है तो क्वेश्चन खत्म हो जाना था, पर भाई साहब ये बेकार की चीज दे रखी है। तो उनका कहना है यार पांच हजार का लॉस हो रहा है, आप, आपके पास रुपया है रुपया, और पांच हजार का लॉस हो रहा है तो बताइए पांच हजार आप कहां से लेकर आओगे? क्योंकि सामने वाली पार्टी को आपको पांच हजार एक्स्ट्रा देना पड़ेगा ना यार, तो आपको पांच हजार यूरो खरीदना पड़ेगा और आपके पास क्या है रुपया। तो अब वो बता रहा कि पहले हम रुपए से डॉलर खरीदेंगे, बैंक डॉलर बेचेगा मार्जिन वगैरह, और फिर बैंक डॉलर वापस खरीदेगा। इस तरह से उन्होंने रेट निकाला है। अच्छा, और फिर किस में कन्वर्ट कर दिया? रुपीस में कर। ये थोड़ा सा पार्ट रटने वाला है। फिफ्टी टू नहीं करवा रहा हूं, कर लेना भाई आप लोग, ये अलग क्वेश्चन है ना सर। हाँ तो भाई इतनी, इतना तो आप दिमाग चला सकते। और वन ट्वेंटी फोर एग्जाम में आया था, पर कर लोगे ये भी, इसका तो वीडियो डाला हुआ है मेरा, आप कहोगे तो ये भी डाल। One one two, one one two भी एग्जाम का ही क्वेश्चन है। और सिंपल सी बात है कि वो पूछ रहा है कि हमको जर्मन बैंक से उधार लेना चाहिए, उधार की बात है ना, हाँ, उधार लेना चाहिए, यूएस बैंक से लेना चाहिए कि स्विस बैंक से।
पाँच परसेंट, चार परसेंट, तीन परसेंट। पर यहाँ कुछ लगने वाला सर, प्रोसेसिंग फीस लगने वाली और विथ होल्डिंग टैक्स है, तो सर यहाँ पाँच परसेंट। तो सर यहाँ क्योंकि ये जर्मन बैंक है तो हमारा कॉस्ट कितना पड़ा, five point two five. Sir अगर हम यूएस बैंक से ले रहे हैं तो वहाँ विथ होल्डिंग टैक्स लग रहा है आठ परसेंट, तो नेट करके ग्रॉसअप कर दिया तो फोर पॉइंट थ्री परसेंट। पर सुनो सुनो एक आखिरी बात यार, यूएस में रेट ऑफ इंटरेस्ट कम है जर्मनी के अपेक्षा, जर्मनी के अपेक्षा, तो सर वहाँ की करेंसी ज़्यादा स्ट्रांग होगी, तो जब हमको वापस करना पड़ेगा तो ज़्यादा वापस करना पड़ेगा, तो यस, तो मैंने आपको ये बता रखा है ऑलरेडी एफ माइनस एस कर, या फिर one plus R, one plus R से मैंने बोला था प्रीमियम निकल जाता है, जहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट कम होगा वो करेंसी प्रीमियम पर हो। और ये इसमें से जो भी सर ये बिल्कुल हवा में पढ़ा रहे हो, हाँ जी बहुत हो गया। क्वेश्चन नंबर 126 रट्टा क्वेश्चन है, बिल्कुल रट्टा, पर टी वाई के टेन और कुछ नहीं है। नेट एक्सपोजर किया ना भाई साहब, नेट एक्सपोजर, तो उन्होंने इन दोनों को डिफरेंस निकाला, इन दोनों का डिफरेंस निकाला और मल्टीप्लाई कर दिया, बोलते यही नेट एक्सपोजर है, हद कर दिया। पर जापानीज येन के विषय में कुछ बताया है, वो भी कहानी गलत है। 59 नहीं करना है, थोड़ा स्पीड से चल। 66 भी कर चुके हैं, इस टाइप का क्वेश्चन नहीं। इसमें डाउट आया था बच्चों को, ये क्वेश्चन वापस आया है। 110 अच्छा क्वेश्चन है, पर इसमें बॉन्ड ड्यूरेशन का यूज हुआ है, तो मैंने रोक दिया था। खैर इसको मैं अब अलग से ही यहाँ तो नहीं करवा पाऊंगा, बॉन्ड ड्यूरेशन है। और इस क्वेश्चन में ये क्वेश्चन आप देख लेना, मैं करवाया हूँ क्लास में देख लेना। इसमें आईआरपी का वो इंटरनेशनल फाइनेंस मतलब फॉरवर्ड रेट निकालने का क्वेश्चन है। इस तरह से हम बनाते थे, ये छः महीने का, ये बारह महीने का। बस बहुत हो गया, मैं भी थक गया हूँ, इसके बाद नहीं है, ख़त्म हो गया। तो लास्ट में मैं थोड़ा सा स्पीड से चला हूँ, पर मैं भी क्या कर लूँ, मजबूर हूँ। ऐसे ही फिर से वापस दो घंटे हो गए, तो क्या दस घंटे का फॉरेक्स नहीं हो सकता। लास्ट के थोड़े क्वेश्चन आपको मेहनत करनी पड़ेगी। Thank you so much, bye. ठीक है, मिलते हैं जल्दी।